Art exhibition, गैलरीज, क्यूरेटर्स, ये सारी चीज़ें हम सुनते हैं। आज इस वीडियो में हम प्योरली इन टॉपिक्स पे बात करने वाले हैं। Art exhibition के मॉडल को हम समझेंगे, आर्ट गैलरीज होती हैं, इनका बिजनेस मॉडल क्या होता है, किस तरीके से क्यूरेटर्स काम करते हैं, किस तरीके से ये प्रॉफिट कमाते हैं, इन टॉपिक्स पे बात करेंगे। ऑल्सो एक आर्टिस्ट के लिए, जितने भी आर्टिस्ट हैं इंडिया में, इंडिया में ना जो बिगिनर आर्टिस्ट है खासकर, उनको इन चीज़ों की बहुत तलब सी लग रहती है कि Art exhibition में जाएंगे, Gallery में जाएंगे, पेंटिंग ऐसे सेल होती है, बड़े बड़े आर्टिस्टों को देखते हैं कि वो तो इस Gallery में काम कर रहे हैं, वहां पे उनकी पेंटिंग लग रही है। ये वीडियो एक बार देख लो, उसके बाद आप लोग को क्लैरिटी मिलेगी कि किस तरीके से इस फील्ड में आगे बढ़ना है। एग्जीबिशन, गैलरीज क्या वर्थ इट है, क्या इसमें जाना आपका गोल होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, किस तरीके से वर्क करती हैं, कैसे उनके वर्क को आप अपने काम में इंप्लीमेंट कर सकते हो, क्यों बहुत सारे आर्टिस्ट दूसरे आर्टिस्टों को देख के गैलरीज और इन सब के पीछे भाग रहे हैं, क्यों बहुत सारे आर्टिस्ट गैलरीज में बार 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 जाते हैं, सारे पॉइंट्स क्लियर करेंगे। और अभी आप अगर मेरी वीडियो को फॉलो कर रहे हैं तो मैं बहुत बार आर्ट टीचर्स के लिए भी बात कर रहा हूँ कि अगर आप आर्ट टीचिंग लाइन में जा रहे हैं, आप आर्ट क्लासेस शुरू कर रहे हैं और अगर आपने आर्ट टीचिंग का रियल मीनिंग नहीं समझा है तो मैं अपनी एक वीडियो आपको रेकमेंड करूंगा, उसको देखिएगा। क्योंकि एक तरीका होता है ये सोचने का कि हम आर्ट टीचिंग दे रहे हैं मतलब सिर्फ बच्चों को सिखा रहे हैं या बड़ों को सिखा रहे हैं या ब्लैक बोर्ड में सिखा रहे हैं, स्कूल जाकर सिखा रहे हैं। एक होता है बड़े लेवल पे, मेंटर लेवल पे भी काम करना। जैसे अगर एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं ये चीज़ आपको बता रहा हूँ या मैं मेरे साथ कोई क्लाइंट काम कर रहा है जो अपने बिजनेस के लेवल पे काम कर रहा है, जो आर्ट की फील्ड में है, मैं उनको ये चीज़ें बता रहा हूँ, तो ये भी एक तरीके की टीचिंग है। मैं अपनी टीम से बात कर रहा हूँ, वो भी टीचिंग है। तो उसके ऊपर भी मैं इसलिए बहुत ज़्यादा इसलिए बात कर रहा हूँ क्योंकि वो चीज़ इंडिया में सीखने की बहुत ज़रूरत है। वो चीज़ इस जगह पे भी काम आता है, वो चीज़ आपको नॉर्मली आर्ट की फील्ड में प्रोफेशनल बनने में भी काम आता है। इन सब टॉपिक्स पे ये पूरी वीडियो होने वाली है। तो बेसिकली इस वीडियो को देखने के बाद आप आर्ट गैलरीज, एग्जीबिशन, इन सब का मॉडल, बिजनेस मॉडल समझोगे। इस वीडियो को देखने के बाद ये Gallery में जाना चाहिए, नहीं जाना चाहिए, क्या करना चाहिए, क्या गोल होना चाहिए, वो सारी चीज़ आपको क्लियर हो जाएंगी। वहां जाने में और जो दस तरीके की स्किल्स चाहिए, वो दस तरीके की स्किल्स आप अभी से कैसे डेवलप करना शुरू करते हो, वो सारी चीज़ें कैसे आप लॉन्ग टर्म तक सर्वाइव करने के लिए आपकी अर्निंग शुरू होनी चाहिए, वो सारे पॉइंट्स आज इस वीडियो में मैं कवर करने वाला हूँ। तो आप कहीं से भी अगर ये सारे पॉइंट्स आपको रिलेटेबल लग रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए गोल्ड होने वाला है, बहुत ही ध्यान से देखिएगा। आगे बढ़ने से पहले आप सबके लिए गिफ्ट, जितने भी आप में से आर्ट के टीचर हैं या एस्पायरिंग आर्ट के टीचर हैं जो आर्ट की फील्ड में एज एन आर्ट टीचर अपना ब्रांड बनाना चाहते हैं, बड़े लेवल पे आगे बढ़ना चाहते हैं, आप लोगों के लिए यहाँ पे मैं एक FREE Series शेयर कर रहा हूँ। ये सीरीज़ लिमिटेड लोगों के लिए, इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में आपको उस FREE Series का लिंक मिल जाएगा। इस सीरीज़ के अंदर मैंने काफ़ी सारे पॉइंट्स बताए हैं जो बिजनेस के एंगल से आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे ग्रो करने में। बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर किए हैं, आर्टिस्ट और मनी का रिलेशनशिप बताया है, ऐसे कई सारे फंडामेंटल पॉइंट्स क्लियर किए गए हैं जो आपको बहुत हेल्प करेंगे professionally इस फील्ड में आगे बढ़ने के लिए। ये सीरीज़ कंप्लीटली फ्री है, इस वीडियो के नीचे लिंक दिया गया है, आप वहाँ पे जाके इस सीरीज़ के लिए रजिस्टर कर सकते हैं। लिमिटेड सीट्स के लिए है तो लेट मत करिएगा, अदरवाइज़ ये सीरीज़ जल्दी ही क्लोज हो जाएगी।
ऑल्सो इन फ्यूचर वीडियोस मैं ऐसे ही गिफ्ट्स आपके लिए और लाता रहूँगा। मेक श्योर आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि फ्यूचर की अपॉर्चुनिटीज़ भी आपसे मिस ना हो। अब शुरू करते हैं। बिफोर I start, मेरा नाम Reyanshh rahul है। मैं पिछले आठ सालों से professionally आर्ट के फील्ड में काम कर रहा हूँ। मेरी जब जर्नी शुरू करी थी तो मैंने कुछ बच्चों को आर्ट सिखाने से, कुछ दो चार तीन कमीशन वर्क करने से, ये सब चीज़ें मैंने करना शुरू किया था जब मैंने शुरू किया था professionally काम करना आठ साल पहले। उसके बाद कई सारे एग्जीबिशंस, गैलरीज, इन सब के ऊपर भी मैंने रिसर्च करना शुरू किया, मैंने जाना शुरू किया। तब जाके मुझे रियलाइज़ हुआ ये सारी चीज़ें चीज़ें जो मैं आप जो आपको बताऊँगा वो कंप्लीटली अपने एक्सपीरियंस के बेस पे भी होंगी मेरी। और जब ये चीज़ें मैंने करनी शुरू करी तो बहुत सारे गैलरीज, एग्जीबिशंस में अपनी पेंटिंग्स मैंने लगाई, देखा उनको कि कैसे वो वर्क करते हैं, कैसे उनकी चार्जेस होती हैं, किस तरीके से आर्टिस्ट वहाँ पे जाते हैं, क्या उनका काम होता है, क्या गोल होता है, सब कुछ मैंने समझने की कोशिश करी। मैंने अपनी कई सारी पेंटिंग्स एग्जीबिशन में भी लगाई, कई सारी पेंटिंग्स को अवार्ड्स भी मिले। आ, इस पूरी जर्नी में कई सारे बिजनेस एस्पेक्ट को भी मैं समझता आ रहा था और बिजनेस के ऊपर भी मैंने बहुत सारी चीज़ें सीखी, समझी और अपने अपने काम में इंप्लीमेंट करने के ऊपर काम किया। उसके बाद दो से तीन साल मैंने Commission Artist के तौर पे काम किया, अपनी खुद की एक एकेडमी लॉन्च करी जिसको मैंने काफ़ी अच्छे लेवल तक ग्रो किया, अरेना आर्ट अकेडमी, जो ऑफलाइन अकेडमी मैंने शुरू करी थी। उसके बाद मैंने एक ऑनलाइन अकेडमी शुरू करी जिसका नाम हमने रखा Reyanshh Rahul academy. Earlier Reyanshh Rahul art university के नाम से थी वो, now it is Reyanshh Rahul academy. तो currently I am the founder of Reyanshh Rahul academy and the branded artist. Reyanshh Rahul academy के अंदर हम दुनिया भर में जितने भी आर्टिस्ट हैं जो आर्ट के फील्ड में specially drawing, fundamental principles, art की ट्रेनिंग, आर्ट की स्किल्स के ऊपर काम कर रहे हैं, आर्ट की टीचिंग लाइन के ऊपर काम कर रहे हैं, हम उनको एजुकेशन प्रोवाइड करते हैं। एंड The Branded Artist के अंदर जो ऑलरेडी आर्ट टीचर बन चुके हैं या आर्ट टीचिंग में जा रहे हैं या एज एन आर्टिस्ट अपना बिजनेस सीख रहे हैं, तो हम उनको बिजनेस की ट्रेनिंग भी प्रोवाइड करते हैं The Branded Artist की ट्रेनिंग के अंदर। सो करंटली ये सारी चीज़ें हम कर रहे हैं Reyanshh Rahul academy and the branded artist का दोनों लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा। इन केस आपको कोई चीज़ें इसमें से लग रही है कि आप इसमें ऐड हो सकते हैं तो आप ज़रूर एक बार डिटेल्स चेक करिएगा। करंटली हमारी ऑर्गेनाइजेशन एट फिगर इनकम जनरेट कर रही है and I am really happy कि ये सारी चीज़ें कि जो एक्सपीरियंसेस मेरे रहे, प्लस माइनस जो भी मैंने समझा, आज मैं आपको इन यूट्यूब लेसन्स के माध्यम से शेयर कर पा रहा हूँ। तो कनेक्टेड रहिएगा इस चैनल के साथ। इन केस अगर आप professionally इस फील्ड में जा रहे हैं, आर्ट के फील्ड में, तो ये नॉलेज, ये सारी चीज़ें उन आर्टिस्टों तक पहुंचनी ज़रूरी है जो इस फील्ड में सीरियसली आगे बढ़ना चाहते हैं। फन के लिए अगर आप कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए नहीं है। If you are really serious, this video is for you. Okay, so शुरू करते हैं। Art exhibition, art galleries, curator, पहले इससे शुरू करते हैं। और देखो, एक होता है ना भीड़ के पीछे भागना। अक्सर इंडिया में आर्टिस्ट भीड़ के पीछे भाग रहे हैं, ये आप भी मानेंगे कि आपको नहीं पता कि Art Exhibition, गैलरीज होती क्या है, कैसे वर्क करती हैं। आपने बस किसी मूवी में देख लिया, किसी से सुन लिया, किसी और आर्टिस्ट की वीडियो देख ली, कहीं पे कुछ सुन लिया कि Art gallery होती है, आर्ट एग्जीबिशंस होते हैं, वहाँ पे आर्ट लगाया जाता है। ये हम सुनते हैं और हम एक एक फैसिनेटिंग सा सब्जेक्ट लगता है ये कि Art Exhibition में जाना, ये सब चीज़ें करना। और पुराने ज़माने में जो आर्टिस्ट थे, जब हम पिकासो की बात सुनते हैं या जो हाल ही के जो आर्टिस्ट थे, पुराने ज़माना मतलब बहुत पुराना भी नहीं, हाल ही एटीन सेंचुरी, नाइनटीन सेंचुरी की जब आर्टिस्टों की बात करते हैं, इवन सिक्सटीन सेवनटीन सेंचुरी की बात जब हम करते हैं तो वहाँ पे गैलरीज का जो रोल था वो बहुत बड़ा था कि Gallery में आर्टवर्क लगाए जाते थे, बहुत ही सिलेक्टेड आर्टिस्ट अच्छी खासी Gallery तक पहुँच पाते थे, अच्छे खासे एग्जीबिशन तक पहुँच पाते थे। बहुत सारी मूवीज जो आर्ट के ऊपर बनी है वहाँ पे Gallery शोज ये सब दिखाया जाता है। तो जितने भी बिगनर आर्टिस्ट हैं ना जो आर्ट के फील्ड में जा रहे हैं, जो जीरो से शुरू कर रहे हैं या, या जो ऑलरेडी एक लेवल पे कई साल से काम कर रहे हैं, उनका दिमाग में थॉट आता है कि यार इस Gallery में तो जाना है, ये Gallery में जाना है, हमने सुन लिया कि हाँ एक मुंबई में वो Gallery, एक फेमस Gallery, वहाँ पे जाना है। वो चीज़ें दिमाग में भर जाती है और जिसके वजह से हम बस भीड़ के पीछे भागते हैं कि हाँ कहीं पे कुछ भी Gallery हो रही होगी, कहीं पे कुछ भी एग्जीबिशन या कोई आ, कहीं पे आर्ट शो हो रहा होगा, हमें जाना है, वहाँ पे आर्ट वर्क लगाना है, ये चीज़ दिमाग में भर गई है। अब सबसे पहले ये भेड़ चाल से निकलना बंद करना होगा, पहले चीज़ों को समझना होगा, एनालाइज करना होगा कि कौन सी चीज़ कैसे वर्क करती है, क्या चीज़ है सब कुछ। जब तक ये बिना समझे दौड़ते रहोगे, भागते रहोगे, अलग अलग यूट्यूब पे वीडियो देखते रहोगे। देखो मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, ये वीडियो लंबी होने वाली नो डाउट, बट ध्यान समझना। क्या होता है ना, हम जो चाहते हैं हम वही सर्च करते हैं यूट्यूब पे, गूगल पे, और वैसा ही रिजल्ट्स मिलता है। और जैसे रिजल्ट्स मिलते हैं हम उसके प्रति और ज़्यादा अटैच्ड हो जाते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे कभी भी कोई इंसान यूट्यूब पे ये सर्च नहीं करेगा कि Gallery कैसे वर्क करती है या कैसे उसमें जाना चाहिए नहीं जाना चाहिए। एक्चुअल में उसके बारे में समझने की कोशिश कोई नहीं करेगा। सर्च क्या करेंगे कि एग्जीबिशन कहाँ पे हो रहा है, एग्जीबिशन में कैसे पार्टिसिपेट करें, करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए वो आदमी नहीं सोचता है। जैसे एग्जाम, जैसे मैं कई बार डिग्रीज के ऊपर बोलता हूँ, B F A M F A के ऊपर, तो सब ये सर्च करते हैं कि डिग्री कैसे पाएं, डिग्री को इस एंट्रेंस को क्लियर कैसे करें। कोई ये नहीं सोचता है कि करें कि नहीं करें, पहले उस पर क्लैरिटी आनी जरूरी है। अदरवाइज अगर आप अपने हिसाब से बस सर्च किए जा रहे हो यूट्यूब पे, गूगल पे जाके, और जब उसी के ऊपर टॉपिक बन रहे हैं क्योंकि लोग उस पर सर्च कर रहे हैं, तो आप बस उस दलदल में घुसते जाओगे। सबको पता है गवर्नमेंट जॉब में वन परसेंट से भी कम सीट है, लेकिन आदमी को जब पता है कि गवर्नमेंट जॉब में ये ये होता है, स्टेबिलिटी मिल जाती है ये वो, तो बस वो यही सर्च कर रहा होता है कि कैसे पास करें, कैसे इसके अंदर घुसें, कैसे एंट्री मिलेगी, कैसे जाएं, ये वो। ये नहीं दिमाग लगाता है कि भाई सौ परसेंट में अगर एक परसेंट से भी कम चांस है और उसमें भी इतने ज़्यादा साल देने के बाद भी हम उस फील्ड के लिए काम कर रहे हैं और वो चीज़ के लिए हम बने नहीं हैं, तब भी हम उसके लिए काम कर रहे हैं, तो ऑब्वियस सी बात है दस साल बर्बाद करके कोई फ़ायदा नहीं है। आदमी मेच्योरिटी के साथ नहीं सोचता है, आदमी क्या करता है, भेड़ चाल में भागना है। इसीलिए अगर आप मेरी वीडियो देख रहे हैं तो इस बात को समझिएगा कि मैं कोई शॉर्टकट नहीं बताऊंगा, मैं ऑनेस्टी के साथ प्योर कॉन्सेप्ट बताऊंगा डीपली, ताकि चीज़ें समझ में आनी जरूरी है। तो पहले एक बार इनका बिजनेस मॉडल समझते हैं, उसके बाद समझना कि कैसे गैलरीज पैसा कमाती है, कैसे एग्जीबिशंस पैसा कमाते हैं, सो दैट आपको थोड़ा उनके एंगल से सोचना आना चाहिए। कोई भी गेम अगर खेलना है तो पहले ये समझो कि जो गेम जिसने बनाया है उस गेम बनाने वाले का दिमाग कैसे चल रहा है, तब जाके उस गेम में जीतने का चांस बढ़ेगा। अगर आप सिर्फ प्यादे बन के खेल रहे हो तो आपके हारने का चांस ऑलमोस्ट तय है। तो मैं रफली बताता हूं, मान लो एक आर्ट का एग्जीबिशन है, ठीक है, और एक मान लो आर्ट की Gallery है। अब Art gallery के अंदर भी एग्जीबिशन लगते हैं। Art gallery क्या हो गई, एक लोकेशन हो गया, ठीक है, एक मान लो फिजिकल लोकेशन हो गया, मान के चलो एग्जांपल के तौर पे कि ये Gallery है, यहाँ पे मैं पेंटिंग्स लगवाता हूँ, मैं गैल-, ये Gallery का मालिक हूँ, मान लो एक बार इमेजिन करते हैं इस Gallery का मैं मालिक हूँ, यहाँ पे मैं एग्जीबिशन लगवाता हूँ, तो ये Gallery फिजिकल लोकेशन मेरी है, यहाँ पे मैं पेंटिंग्स लगवाता हूँ, तो एग्जीबिशन यहाँ पे लगते हैं, ठीक है, ये पॉइंट क्लियर है। तो एग्जीबिशन कहीं भी लग सकता है, एग्जीबिशंस होटल में भी लग सकते हैं, एग्जीबिशंस Gallery के अंदर भी लग सकते हैं, एग्जीबिशन किसी रेस्टोरेंट में भी लग सकते हैं। तो एग्जीबिशन अलग-अलग जगह लगते हैं। एग्जीबिशन का, आ, कोई ऐसा क्राइटेरिया नहीं कि वो Art gallery के अंदर ही लगेगा, वो कहीं लोकल एरिया में कहीं स्टॉल लगा के एग्जीबिशन लगा दिया। एग्जीबिशन का मतलब क्या है कि एग्जिबिट करना, चीज़ों को शो करना। एग्जीबिशन सिंपल वर्ड पहले समझ जाओ कि एग्जीबिशन का मतलब क्या है, एग्जिबिट करना, कोई भी सामान वस्तु को एग्जिबिट करके आप लोगों को दिखा रहे हो, अब वो पेंटिंग का हो, कोई ज्वेलरी का लगाता है, कोई किसी और चीज़ का लगाता है, तो एग्जिबिट कर रहे हैं सिंपल। तो पेंटिंग को एग्जिबिट किया तो पेंटिंग का एग्जीबिशन बोल देते हैं उसको। अब पेंटिंग के एग्जीबिशन Gallery में लगे, होटल में लगे, रेस्टोरेंट में लगे, कहीं भी लगे, एग्जीबिशन एग्जीबिशन होती है, ठीक है। तो Gallery और एग्जीबिशन का बेसिक डिफरेंस आपको समझ में आ गया कि एग्जीबिशन कहीं भी लगाओ एग्जीबिशन बोला जाता है, Gallery उस जगह को बोलते हैं जहां पे एग्जीबिशन उस लोकेशन पे जहां पे आर्टवर्क लग रहे हैं, ओके। तो आर्ट की Gallery में जहां आर्ट लग रहा है, ठीक है। अब देखो एग्जीबिशन या गैलरीज में पैसे कैसे बनते हैं। मान लो ये मैं हूं, ठीक है, ये मेरी Gallery है और यहाँ एग्जीबिशन हो रही है, <laughs> ठीक है, मैं ये Gallery मेरी है, यहाँ पे मैंने एग्जीबिशन लगवाया। तो मैं क्या करूँगा, सबसे पहले जो यहाँ पे लोग एग्जीबिशन लगवाए लगाएंगे, अपनी पेंटिंग आप लेके आ रहे हो, आपने बोला कि इस एग्जीबिशन में ये चार तारीख को, चार से छः तारीख को एग्जीबिशन लगने वाला है, यहाँ पे मुझे अपनी पेंटिंग लगवानी है, आपने बोला। तो मैं क्या करूँगा कि आपसे मैं फीस लूँगा उस एग्जीबिशन में लगाने का आर्टवर्क, क्योंकि हर दीवार की कीमत होती है कि इस दीवार पे आर्टवर्क लगेगा, इस दीवार पे चीज़ होगी, इस दीवार ये बड़ा दीवार है यहाँ पे आप पेंटिंग लगेगा, तो उसके हिसाब से भी रेट्स रहते हैं, ठीक है। तो आपने पेंटिंग दिया, उस पेंटिंग को लेके लगाने का, क्योंकि उस पेंटिंग को लगेगा वहाँ पे तो उस, उसको लोग देखने आएंगे, मेरे भी कनेक्शंस हैं, क्योंकि मेरे वजह से आपकी पेंटिंग को लोग देखने आएंगे, मेरे कनेक्शंस को मैं यहाँ बुला रहा हूँ, तो मैं आपसे पैसे ले रहा हूँ एग्जीबिशन में लगाने का, ठीक है। प्लस अगर वहाँ से कोई पेंटिंग सेल हो जाती है, कोई अगर बायर आता है और उस Gallery से, इस Gallery से मान लो कोई पेंटिंग खरीद लेता है, तो उस पर भी मान लो मैंने कोई कमीशन चार्ज कर लिया कि बीस परसेंट मेरा होगा या तीस परसेंट मेरा होगा या चालीस परसेंट मेरा होगा, पचास परसेंट भी होता है, ज़्यादा से ज़्यादा परसेंटेज भी हो सकता है, डिपेंडिंग अपॉन कि कितना, कितना रेप्यूटेड एग्जीबिशन हो रहा है वो। अब एक बार बिजनेस माइंड के हिसाब से सोचना, ठीक है, एक बार ओनर के एंगल सोचना, एक बार ये चीज़ दिमाग से निकाल दो कि एग्जीबिशन में जाना है, Gallery में जाना है। एक बार ठहर के आराम से एक बिजनेस के माइंड से सोचना कि Gallery वाला या जो आदमी एग्जीबिशन करवा रहा है, जो ओनर है, जो मालिक है, जो करवा रहा है, उसके दिमाग में क्या-क्या होगा जब वो एग्जीबिशन करवाता होगा या Gallery कर, Gallery में आर्टवर्क लगवाता होगा, ठीक है। अब क्यूरेटर का भी मैं पहले आपको मीनिंग बता देता हूँ। जैसे मान लो मेरी ये Gallery है, ठीक है, मैं Gallery का मालिक हूँ, लेकिन मैं पेंटिंग नहीं लगवाता हूँ, मैंने बस ये ज़मीन खरीद ली है, ये Gallery मैंने बना दी है और मैं अपने घर में अपना दूसरा कोई काम कर रहा हूँ, मेरा कोई होटल का बिजनेस है या मेरा कोई और बिजनेस है, मैं उस बिजनेस पे, उस बिजनेस से अर्निंग करता हूँ, मेरा दूसरा बिजनेस है, बस मैंने ज़मीन खरीद ली, मैंने Gallery खोल दी। अब क्यूरेटर कौन होते हैं? क्यूरेटर एक बार मान के चलो वो बीच के लोग होते हैं जो आपसे जो इस Gallery को रेंट पे लेते हैं, जैसे मान लो एक आदमी आया, उसने इस Gallery से मेरे से बात करी कि ना आपकी Gallery को हम चार दिन के लिए रेंट पे लेंगे, इस चार दिन में हम एक एग्जीबिशन करवाएंगे, ठीक है। तो क्यूरेटर आया मेरे से, उन्होंने ये चार दिन के लिए Gallery भाड़े पे ली, रेंट पे ली, उस चार दिन में उन्होंने एग्जीबिशन करवाया। तो मैं कैसे कमा रहा हूँ? उस रेंट के थ्रू, जो रेंट क्यूरेटर मुझे पे कर रहे हैं उस एग्जीबिशन को लेने का, तो मुझे रेंट मिल गया उस Gallery का। और क्यूरेटर कैसे कमाएंगे? सेम पेंटिंग लेने का भी पैसा ले रहे हैं, पेंटिंग लगवाने का, और पेंटिंग सेल होती है तो उसमें से भी कमीशन चार्ज करते हैं। तो ये बेसिक अर्निंग का प्रॉफिट जहां पे बनता है वो आपको मैं मॉडल बता रहा हूँ कि जगह पे लगाने का भी अर्निंग हो रही है, कमीशन देना, कमीशन अगर आर्टिस्ट का सेल होता है तो वहां से भी कमीशन मिल रहा है, जो Gallery का मालिक है उसको रेंट मिल जा रहा है, उसके उसके बिहाफ पे अगर कोई क्यूरेटर क्यूरेटर वहां पे आर्टवर्क लगा रहा है, तो ये बेसिक मॉडल है, सिंपल है, इसमें कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं है। वो बात अलग है कि छोटी छोटी चीजें और आदमी कर सकता है दिमाग लगा लगा के, ये बेसिक मॉडल है। ऊपर नीचे छोटी मोटी चीजें और भी हो सकती हैं कि मान लो किसी चीफ गेस्ट को मैंने बुलाया, वो, वो चीफ गेस्ट अगर Gallery बहुत ज़्यादा रेप्यूटेड है तो उस चीफ गेस्ट चीफ गेस्ट को भी हमने पैसे दे दिए, या जो भी चीज़ें हैं वो जो प्लस माइनस पैसे का ऊपर नीचे है वो छोटी छोटी चीज़ों में और दिमाग लगाया जा सकता है। ओके, कुल मिला के बेसिक ये बिजनेस मॉडल है, ठीक है। अब पॉइंट यहां पे समझना, डिपेंड करता है, एक बार बिजनेस ओनर के दिमाग से सोचना कि डिपेंड करता है कि Gallery कितने नाम है, Gallery का नाम कितना है, डिपेंड करता है वो क्यूरेटर अगर काम करवा रहा है तो क्यूरेटर का नाम कितना है, डिपेंड करता है कि वो Gallery कितने साल से रन हो रही है और उसका पास्ट रिकॉर्ड कैसा है, डिपेंड करता है कि अगर वो क्यूरेटर काम करवा रहा है तो उसका ट्रैक रिकॉर्ड कैसा है, डिपेंड करता है कि अगर मैं Gallery का मालिक हूं और मैं खुद यहां पे एग्जीबिशन लगवाता हूं तो मेरे कनेक्शंस में जो लोग हैं वो कनेक्शंस कितने स्ट्रांग हैं। ये सारी बातें डिपेंड करती हैं कि मेरी अंडरस्टैंडिंग मेरे कनेक्शंस को लेके कितनी है, वो सब कुछ मिला जुला के ये रेट जो होते हैं वो ऊपर नीचे होते हैं। एक बार सिंपल समझना, अगर मान लो मैं ये, ये Gallery का मैं मालिक हूं, ठीक है, और मेरे कनेक्शंस में बहुत अच्छे अच्छे आर्ट के बायर्स हैं, मैं अच्छे अच्छे अमीरों को जानता हूं जो बहुत महंगी महंगी पेंटिंग खरीद सकते हैं और वो लोग मुझसे कनेक्टेड हैं, मेरे पर ट्रस्ट करते हैं, मेरे से ऑलरेडी उनका मेरा पहचान बना हुआ है, नेटवर्किंग मेरी अच्छी खासी है, तब मैं क्या करूंगा कि मेरी Gallery ऑटोमेटिकली महंगी हो जाएगी, क्योंकि जितना स्ट्रांग मेरा कनेक्शंस होगा उतना ज़्यादा मेरे पास चांसेस होंगे कि मेरी Gallery में अगर कोई पेंटिंग लगेगी तो वो अच्छे रेट पे बिकेगी। ओके, मान लो मैंने यहाँ पे पचास पेंटिंग लगवाई, उस पचास पेंटिंग में एक पेंटिंग पचास लाख की सेल हो गई। पचास लाख की सेल होनी बहुत बड़ी बात है, मतलब वो चीज़ को फिर मैं मार्केट करूंगा कि हमारी Gallery में ना एक पेंटिंग सेल होती है इतने में। अब वो कई पेंटिंग में से एक पेंटिंग सेल हुई, लेकिन उसकी वजह से एक नाम मेरे नाम में जुड़ गया। ओके, तो ऑटोमेटिकली अगले बार से मेरा रेट बढ़ जाएगा। और ये सिंपल बिजनेस है, इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है, ये सब आप समझते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से पूरा बिजनेस वर्क करता है।
जिसके जितने कनेक्शंस होंगे, जो जितना लीड्स ला सकता है, जो जितना कनेक्शंस बना सकता है, वो उसके हिसाब से काम काम करता है। तो ये हो गया Gallery के पर्सपेक्टिव से या एक Art Exhibition के पर्सपेक्टिव से। एज ए बिजनेस ओनर अगर मैं Gallery एग्जीबिशंस रन कर रहा हूँ तो मेरे नज़र से मैं आपको बता रहा हूँ कि मेरे अंडर ये सारी चीज़ें होनी चाहिए। तो अगर कल की डेट में आप में से कई लोग ऐसा सोचते हैं कि हम Gallery खोल देंगे, आर्ट की Gallery चला देंगे, मेरा भी कभी ऐसा सपना था कि मैं खुद की Gallery खोलूंगा, ऐसे नहीं होता। धीरे धीरे जब आदमी समझदार बनता है तो समझ में आता है कि ये बिजनेस मॉडल नहीं है, मतलब ये कोई अर्निंग करने का सोर्स नहीं है, क्योंकि Gallery को प्रॉफिटेबल बनाना दुनिया का महा मुश्किल काम है। आप कई करोड़ लगा के कहीं पर अगर Gallery खोल दोगे और आपका अगर नाम नहीं है, आपके पास लीड्स नहीं है, आपके पास कनेक्शन नहीं है, आपके पास नेटवर्क्स नहीं है, आपके पास H N I high network network जो इंडिविजुअल्स होते हैं, हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल, उनके कनेक्शंस नहीं है, वो सारी चीज़ें अगर आपके पास नहीं है तो Gallery खोल के फ़ायदा नहीं है, वो लॉस मेकिंग पे जाएगा। और कई लोग ऐसे लॉस मेकिंग Gallery चला रहे हैं, बट ये कि Gallery के अलावा उनके और बिजनेसेस रहते हैं तो वहाँ से वो अर्निंग कर लेते हैं, वो अलग बात है। ओके, तो ये चीज़ें एक आर्टिस्टों आर्टिस्ट को समझनी ज़रूरी है, ठीक है। अब एक बार आर्टिस्ट के एंगल से सोचते हैं, ठीक है। तो बेसिकली लेवल्स जो Gallery एग्जीबिशन जिसका भी लेवल डिपेंड करता है कि उनके पास कितने कनेक्शन है, उनका नाम कितना है, उनकी रेपुटेशन कितनी है, उनके पास कितना ट्रैक रिकॉर्ड है कि उनके आर्टवर्क्स उनके पास जब लगते हैं तो कितना सेल होते हैं, या उनके पास आर्टवर्क लगते हैं तो उस, उसमें देखो सिंपल समझना, अगर ये Gallery का बहुत नाम है, इस Gallery का नाम मैंने बहुत बनाया है, नाम ऐसे ही नहीं बनता, नाम बनाने में समय लगता है। जैसे जहांगीर Art Gallery है, आपने सुना होगा, मैक्सिमम लोगों ने जहांगीर आर्ट सुना होगा। जहांगीर Art Gallery का नाम आज से नहीं बना है, वो कई साल से बना रहे हैं उसको, नाम बना बना के बना बना के बना बना के बना बना के एक नाम बनता है। तो जब एक Gallery का बहुत बड़ा नाम बन जाता है तो वो नाम के लिए आर्टिस्ट वहां आते हैं। ये बोलने के लिए कल के डेट में मैं बोल सकूं कि मेरा आर्टवर्क जहांगीर Art Gallery में लगा था, ये लाइन एक रेपुटेशन ऐड कर देती है। ओके, लेकिन अगेन बिजनेस के एंगल से भी सोचना, ओनर के एंगल से भी सोचना और आर्टिस्ट के एंगल से भी सोचना, ठीक है। अगर मेरी Gallery का बहुत नाम है, अगर मेरी Gallery का रेपुटेशन अच्छा है, तो उतना ही डिफिकल्ट हो जाएगा आर्टिस्ट को वहाँ पे अपना आर्टवर्क लगाना। मैं किसी भी आर्टिस्ट को अलाउ नहीं करूँगा यहाँ पे आके पेंटिंग लगा दो, सिंपल। तो अक्सर ये चीज़ होती है कि जहाँ पे जितना ईजी होता है आर्टवर्क लगाना, उस Gallery का रेपुटेशन उतना कम होता है, ओके, क्योंकि वहाँ पे ऑब्वियस सी बात है डिमांड कम है, वहाँ पे सप्लाई ईजीली वो दे पा रहे हैं। लेकिन जहाँ पे बहुत डिमांड होती है तो ऑटोमेटिकली उनके पास लिमिटेशन हो जाती है, वो सिलेक्शन कर करके काम करते हैं। और Gallery के केस में नाम बनाना बहुत बड़ा फैक्टर है, कोई छोटी मोटी बात नहीं है, बहुत बड़ा मैटर है वो। नाम जितना बनेगा उतना ज़्यादा एक Gallery प्रॉफिटेबल बनेगी। एग्जाम्पल के तौर पे जहांगीर का मैंने नाम लिया, ऐसे कई सारे और भी गैलरीज होंगी जो प्रॉफिटेबल है, उनका नाम है और वो नाम बनाने के लिए वो कई साल से काम कर रही हैं, और वो नाम जब बनता है तब जाके वो महंगे चार्जेस में आर्टवर्क ले पाती है, महंगे महंगे प्राइस में चीज़ों को सेल कर पाती है। सिंपल चीज़ है, किसी चीज़ की डिमांड बहुत रहेगी तब जाके उसका रेट बढ़ पाएगा, सिंपल बेसिक डिमांड सप्लाई है। सो एक बार आर्टिस्ट के एंगल से आप सोचना कि ऑब्वियस सी बात है, अगर एक आर्टिस्ट को किसी बहुत अच्छे रेप्यूटेड Gallery में जाना है तो वहाँ पे वो इस नज़र से नहीं जाता है कि मुझे पेंटिंग सेल करना है, वो सिर्फ इसलिए जाता है कि मेरा अगर वहाँ पे आर्टवर्क लग गया तो मेरे जो काम है उसमें एक नाम जुड़ जाएगा कि मैंने यहाँ पे भी काम किया है। भले उससे उसको अर्निंग हुई नहीं हुई वो फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि उसका नाम जुड़ा है तो वो कहीं और उस चीज़ को दिखा सकता है, बता सकता है, तो एक ऑथोरिटी डेवलप होती है। तो गैलरीज, एग्जीबिशंस कई सारी चीज़ों को ध्यान में रखती हैं। अगर कोई Gallery है या मान लो कोई एग्जीबिशन करवा रहा है, कोई होटल पे एग्जीबिशन करवा रहा है या कोई रेस्टोरेंट पे एग्जीबिशन करवा रहा है, तो वो सारी चीज़ों को देखते हैं कि कैसे कैसे चीज़ें होंगी तो कैसे हमारा मार्केट पोजिशनिंग बनेगा। मार्केट पोजिशनिंग, इस वर्ड को याद रखना, ओके। मार्केट पोजिशनिंग किसी भी गैलरीज, किसी भी एग्जीबिशन के लिए मैटर करता है कि वो क्या चाहती हैं कि लोग हमें किस चीज़ के लिए जाने। ओके, ये हर चीज़ में मैटर करता है। कोई पर्सनल ब्रांडिंग बनाता है वहाँ भी मैटर करता है, लेकिन गैलरीज एग्जीबिशन के एंगल सोचना, कई सारी गैलरीज सिर्फ एब्स्ट्रैक्ट आर्टवर्क लगवाती हैं, कई सारे गैलरीज सिर्फ रियलिस्टिक आर्टवर्क को मेन प्रीफर करती हैं, कई सारी गैलरी सब कुछ अलाउ कर देती हैं, उनका उतना डिमांड, उनका उतना रेपुटेशन नहीं होता, वो सब कुछ शुरू में अलाउ करती हैं, वो धीरे धीरे बढ़ रही हैं आगे। बट जिनका डिमांड बन गया है, जो अच्छे लेवल पे काम कर रही हैं, वो एक निश सिलेक्शन करके काम करती हैं मेनली। वो बात भी अलग है कि कई बार अलग अलग निश पे भी काम किया जाता है अलग अलग टाइम फ्रेम के हिसाब से, कि इस इस टाइम पे हम ये निश को भी लेंगे, एब्स्ट्रैक्ट को भी लेंगे, तो डिपेंड करती है बहुत सारी चीज़ें। लेकिन एक मोटा मोटी तौर पे समझना कि काफ़ी सारी बातें डिपेंड करती है। अब देखो, जब एक Artist Exhibition गैलरीज के बारे में सुनता है तो हमेशा याद रखो कि सबसे पहला पॉइंट कि कभी भी पेंटिंग सेल करने के लिए Gallery, एग्जीबिशन इन सब में जाया नहीं जाता। वहाँ पे मेनली कनेक्शंस बनाने के लिए जाया जाता है कि जो भी लोग वहाँ पे आ रहे हैं, जैसे एग्जांपल देता हूँ मैं आपको, मान लो मेरी ये Gallery है, मेरे कनेक्शंस बहुत अच्छे हैं, मैं हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल जो होते हैं उनको जानता हूँ, वो सब मेरी Gallery में आने वाले हैं। जो लोग महंगे महंगे पेंटिंग्स ले सकते हैं, जिनकी महीने की कमाई एक एक करोड़ है, जो आराम से दो दो चार चार लाख की पेंटिंग खरीद सकते हैं, ऐसे ऐसे लोग को मैं जानता हूँ, वो लोग इस Gallery में आ सकते हैं। तो यहाँ पे आर्टिस्ट कभी भी ना इस चीज़ के लिए नहीं छटपटाएगा कि हाँ मुझे इस Gallery में जाके पेंटिंग सेल करनी है। पेंटिंग सेल करने वाला सोच ज़्यादातर वो लोग रखते हैं जो बहुत बिगिनर हैं, जिनके पास अभी अर्निंग का सोर्स नहीं है, जो बस चाहते हैं कहीं ना कहीं मेरा काम सेल हो जाए। तो अगर आप ऐसा सोच रहे हो कि मैं बिगिनर हूँ, मेरी पेंटिंग सेल करने में जा रहा हूँ, तो अभी आप इस बिजनेस को समझे ही नहीं हो। अगर मेरी ये Gallery है, मेरे नेटवर्क्स अच्छे हैं, मेरा मेरा जो कनेक्शंस अच्छे हैं, वो सब मेरी Gallery में आने वाले हैं, तो यहाँ पे कोई आर्टिस्ट इसलिए नहीं आएगा कि मेरी पेंटिंग सेल हो जाए, वो इसलिए आएगा कि जब वो यहाँ पे अपना आर्टवर्क लगाए और वो आर्टवर्क अगर किसी को पसंद आता है, भले वो आर्टवर्क खरीदे या ना खरीदे, उनका कॉन्टैक्ट नंबर, उनका डिटेल्स, उनकी ईमेल आईडी, ये सारा डेटा हमको मिल सके। डेटा कलेक्शन मेन पॉइंट होता है कि हमें इस Gallery की वजह से उन लोगों तक पहुंचने का मौका मिले जो जिस जिस तक हम डायरेक्टली शायद नहीं पहुंच पाएँ। मान लो मैंने Gallery बनाई, मैंने अपना मेर, मेरा पूरा मेन फोकस है कि मैं बिजनेस बनाऊं, मेरा मेन फोकस है कि मैं अच्छे नेटवर्क्स बनाऊं, अच्छे कनेक्शंस बनाऊं, मेरा मेरा दिन भर का काम ही वही है।
और मैं उन लोगों को लेके आ रहा हूँ। तो एक आर्टिस्ट वहाँ मेहनत ना करके वो Gallery आ जाता है ताकि मेरे थ्रू वो सारी चीज़ें उसको मिल जाएँ। ओके, तो ये होता है असली खेल, क्यों जाया जाता है बड़े बड़े एग्जीबिशंस है गैलरीज में। ओके, ये सिंपल क्लियर है आपको, क्योंकि ये डेटा कलेक्शन, ये जो डेटा वाली चीज़ है ना, ये बहुत बड़ी चीज़ है। गैलरीज के लिए भी डेटा बहुत बड़ा मैटर करता है। अगर मैं Gallery खोल रहा हूँ या एक अपना एग्जीबिशन लॉन्च कर रहा हूँ तो मेरे पास डेटा होना बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसा नहीं होगा कि मैं एग्जीबिशन चालू कर दूँ, इस चीज़ को ध्यान रखना, ऐसा कभी नहीं होगा कि मैं एक एग्जीबिशन चालू कर दूँ और उसके बाद खोजने निकलूँ कि कौन इस Gallery में आएगा। ये एक बिजनेस बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको मैं थोड़ा सा और अच्छे से बताता हूँ क्योंकि ये चीज़ आप सबके लिए समझनी बहुत ज़रूरी है। कई बार क्या होता है ना, लोग ये सोचते हैं कि ये जो गैलरीज हो रही हैं, ये जो एग्जीबिशंस लॉन्च हो रहे हैं, ये जो बड़े बड़े कॉम्पिटिशन्स लॉन्च हो रहे हैं, कि हमने लॉन्च कर दिया, हमने बस बोल दिया कि चार और ना चार पाँच छः तारीख को ना ये चीज़ होने वाली है, हमने बोल दिया और लोग अपने आप आ जाएंगे। ऐसे वर्क नहीं होता बिजनेस में। इस लॉन्च को करने से पहले हमारे पास कई हज़ार लोगों का डेटा होता है, कई हज़ार लोगों की लीड्स होती है, जो हमें पता होता है कि इसमें से हम इतने लोगों को बुला सकते हैं, तब जाके लॉन्च किया जाता है। क्योंकि कोई भी इतना रिस्क नहीं उठाएगा एक लेवल पे पहुंच के कि हम लॉन्च कर दें और कोई नहीं आया तो और बदनामी हो जाए। इस चीज़ को समझना मैं क्या बोल रहा हूँ। अगर मैं बिगनर हूँ, मैं ज़ीरो लेवल पे काम कर रहा हूँ, तो मैं हाथ पैर मारूंगा एक एक लीड्स को लाने में, एक एक कनेक्शंस को बनाने में। लेकिन अगर मेरे पास एक ईमेलिंग लिस्ट है, ओके, मेरे पास एक ईमेलिंग लिस्ट है जिसमें दस हज़ार लोगों का कॉन्टैक्ट है, दस हज़ार अच्छे कनेक्शंस मेरे पास हैं, और अगर आज के डेट में ईमेलिंग रेट की ईमेलिंग रेट ईमेलिंग लिस्ट की ओपनिंग रेट की बात करें, दो तीन परसेंट का ईमेलिंग ओपनिंग रेट है, प्लस मेरे पास कॉन्टैक्ट नंबर है, कई सारे दस हज़ार लोगों के कॉन्टैक्ट नंबर भी हैं, ठीक है, ये सारे डेटा मेरे पास ऑलरेडी हैं। तो जब मैं एक एग्जीबिशन या कोई कुछ भी लॉन्च करूंगा ना, कोई इवेंट लॉन्च करूंगा, तो पहले मेरे पास जो डेटा है, जो फिल्टर्ड ऑडियंस है मेरे पास, जिन्होंने अपना डेटा मुझे ऑलरेडी दिया हुआ है, मैं इन सबको पहले इन्फॉर्म करूंगा और यहाँ से इस जगह पे आने के चांस काफ़ी लोगों के बढ़ चुके होंगे। तब जाके मैं लॉन्च करने से पहले ही कंफर्म रहूंगा कि मेरा ये इवेंट या मेरा ये एग्जीबिशन सक्सेसफुली जाने वाला है। कोई Gallery ऐसा वर्क नहीं करती है कि हाँ बस लॉन्च कर दिया और यूट्यूब पे फेसबुक पे बस उस समय डालना शुरू कर दिया। पहले से वो कई साल से डेटा को मेंटेन कर रहे होते हैं। तो इसलिए एक बात समझना कि जो बड़ी बड़ी गैलरीज या बड़े रेप्यूटेड एग्जीबिशंस होते हैं, उनका कई साल वो जो जो डेटा मेंटेन कर रहे हैं वो सबसे बड़ा उनका एसेट होता है, वो डेटा का मिलना। और इसीलिए जब आर्टिस्ट उस Gallery में जाते हैं तो वहाँ पेंटिंग सेल करने नहीं जाते हैं, वो उस डेटा को मिलने के लिए जाते हैं ताकि हमें भी उस डेटा का थोड़ा सा हिस्सा मिल सके, ताकि कल की डेट में हम उनको वापस से री पिच कर सकें, वापस से कुछ और सेल भी कर सकें। अब देखो गैलरीज एग्जीबिशन जो भी होते हैं छोटे लोकल लेवल पे, मान लो आप किसी शहर में रहते हो, वहाँ पे आसपास कोई छोटी मोटी Gallery है, छोटा मोटा एग्जीबिशन है, आप सोचोगे कि वहाँ पे एग्जीबिशन लगाएं क्या, वहाँ पे Gallery में जाएं क्या। तो यहाँ पे ये मत सोच के जाइए कि हाँ यहाँ पे जाएंगे तो मेरा आर्टवर्क सेल हो। शुरू में कोई भी छोटा मोटा एग्जीबिशन या Gallery में जाना तो ये सोच के जाना कि मैं वहाँ जाऊंगी या जाऊंगा तो फोटो खींचूंगा या फोटो खींचूंगी या वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि वो फोटो और वीडियो आपको सोशल मीडिया पे यूज़ करने में काम आएगा। बस उतना ही खेल है। वो लोकल एग्जीबिशन और लोकल Gallery में वहाँ का कोई, वहाँ पे ना डेटा आपको अच्छा खासा मिलेगा किसी अच्छे पर्सन का। किसी ने सामने अगर कोई मान लो कोई आ गया, कोई मान लो आ, उस उस एरिया के वो कोई मिनिस्टर आ गए, कोई नेता आ गए, कुछ ऐसा कुछ हो गया तो वो अलग बात है, वहाँ से एक एक चांस रहता है। लेकिन मेन थॉट ये रखना होता है कि वहाँ जाएंगे, फोटो वीडियो लेंगे, वो चीज़ हम किसी और को दिखा सकेंगे, वो किसी और के दिखाने में काम आएगी, तो उस जगह से थोड़ा अथॉरिटी बिल्डअप होता है। एग्जाम्पल के तौर पे मैं एक छोटी सी Gallery में जाऊँ, ओके, वहाँ पे अपनी पेंटिंग लगाऊँ, और यहाँ पे यहाँ पे पावर आती है सोशल मीडिया की। ये पावर आज से पहले कभी नहीं थी, ये पावर आज है। इसीलिए ये छोटे छोटे गैलरीज और छोटे छोटे लोकल इवेंट्स भी काफ़ी काम के हो गए हैं आजकल, जो पहले कभी नहीं थे। देखो मैं आपको एक सिंपल प्रोसेस बताता हूँ। अगर मान लो मुझे एक बड़ी जगह पे एंट्री मारना है, ठीक है, उस जगह पे एंट्री सबको नहीं मिलती है। उस जगह पे एंट्री मारने के लिए मेरे पास थोड़ा सा दिखाने के लिए कुछ होना चाहिए। जैसे बॉलीवुड में नेपोटिज्म नेपोटिज्म करते हैं लोग, हालांकि छोड़ो क्या बोलूँ उस बारे में, लेकिन ठीक है, उसमें एंटर एंटर करना सबके लिए ईजी नहीं है। ये पॉइंट है कि एक इंडस्ट्री है, उसमें एंट्री करना सबके बस की बात नहीं है। मुश्किल से कोई आदमी एंट्री कर पाता है, वो भी जिसके बड़े बड़े कनेक्शंस हो, वो सारी चीज़ें। और ये ऑब्वियस बात है, ये दुनिया के हर इंडस्ट्री में होता है। सेम चीज़ आर्ट में भी है, सेम चीज़ सब में भी है। जो चीज़ जितने टॉप लेवल पे जाती है उतना ईजी, उतना ही नॉर्मल इंसान को वहाँ घुस पाना आसान नहीं है, ठीक है। या तो प्राइस भी बहुत ज़्यादा होगी, क्योंकि अगर अच्छे अच्छे एग्जीबिशंस, अच्छे अच्छे जो गैलरीज, जो बूथ मिलते हैं, ओके, कई लाखों के मिलते हैं, तो इजीली कोई वहाँ पे ऐसे भी नहीं जा पाता। उसके ऊपर भी मैं आऊँगा, ठीक है। तो क्या होता है, मेरे पास कोई चीज़ होगी दिखाने के लिए, तो मैं यहाँ पे, मेरे पास थोड़ा, अगर मेरे, मैं यहाँ पे हूँ, मेरे को कुछ तो चाहिए यहाँ तक जाने के लिए, फिर कुछ तो चाहिए यहाँ तक जाने के लिए, फिर कुछ तो चाहिए यहाँ तक जाने के लिए, फिर कुछ तो चाहिए यहाँ तक जाने के लिए, तो एक एक स्टेप आदमी लेता है, ठीक है। जैसे कि मान लो मैं एक लोकल Gallery या लोकल एग्जीबिशन में गया, वहाँ पे मैंने पेंटिंग दिखाई, और अगर मेरी पेंटिंग बहुत कमाल की है, इस बात को ध्यान रखना कि आर्टवर्क कमाल का होना चाहिए। मैंने कई आर्टिस्टों को देखा है जो बहुत ही बेस लेवल पे आर्टवर्क बना रहे हैं, जिनका आर्टवर्क में कोई दम नहीं है, लेकिन उनको ये लग रहा है कि मेरा आर्टवर्क तो बहुत कमाल का है, लेकिन ये Gallery वाले अच्छे नहीं है जो मेरे को आने नहीं दे रहे हैं। तो आर्टवर्क अच्छा होना ज़रूरी है, ओके। तो अगर आपका आर्टवर्क बहुत कमाल का है तब आगे की बात आती है। तो मेरा अगर मान लो आर्टवर्क अच्छा है और मैं Gallery exhibition जो लोकल में हो रही है, जिसका एक्चुअल में कोई वैल्यू नहीं है, बट वो करा रहे हैं तो ठीक है, हम गए लगा दिए वहाँ पे, अपनी पेंटिंग लगा दी, आर्टवर्क लगा दिए, और इसकी फ़ोटो, उसकी अच्छी खाटी अच्छी खासी फ़ोटो, उसकी वीडियोज़ हमने ले ली। तो ये फ़ोटोज़, वीडियोज़ या जो भी हमने वहाँ पे किया, वो हम अगर अपने सोशल मीडिया पे डालते हैं सोशल पे डालते हैं तो अब सोशल मीडिया में जो देख रही है ऑडियंस, उनको नहीं पता कि एग्जीबिशन की क्या वैल्यू थी, या वो एग्जीबिशन छोटा था, बड़ा था, कितना अच्छा था, कितना बुरा था, कितना रेपुटेड था, क्या था, वो किसी को सामने वाले को नहीं दिख रहा होता। तो ऑटोमेटिकली जब आप सोशल मीडिया पे देख रहे होते हो किसी को कि इस आर्टिस्ट ने Gallery पे आर्ट लगाया है, एग्जीबिशन में आर्ट लगाया, तो ऑटोमेटिकली एक अथॉरिटी बिल्डअप होती है कि हाँ ये इंसान कुछ तो है, मतलब कुछ तो थोड़ा बहुत अपनी ज़िंदगी में कर रहा है, एक हल्का सा फील आ जाता है। ये आप सब ऑब्जर्व करना, आपने भी किसी को Gallery में पेंटिंग लगा के खड़े होते देखा होगा तो एक आ जाती है, एक अथॉरिटी आती है। ओके, तो ये चीज़ उस वक्त काम आती है और ये चीज़ सोशल मीडिया पे और ज़्यादा एनहांस होकर दिखती है, जो आज से पहले क्योंकि सोशल मीडिया था नहीं तो ये चीज़ें कोई कर पाता नहीं था, लेकिन अब ये चीज़ें काम आ रही हैं। अब सोशल मीडिया पे कई लोगों ने देखा, ठीक है, सोशल मीडिया में कई लोगों ने देखा। अब ये जो व्यक्ति हैं जिन्होंने ये चीज़ करी थी, क्योंकि यहाँ पे इन्होंने एक छोटा सा एग्जीबिशन या जो भी चीज़ किया था, ये चीज़ इनको कहीं कहीं सारी जगह पे मदद कर देती है। जैसे लोकल आर्ट रिलेटेड कोई कंपटीशन हो रहा है या आर्ट रिलेटेड कोई इवेंट हो रहा है, तो वहाँ पे इनका थोड़ा सा एक एक्सपीरियंस या नॉलेज या अथॉरिटी बिल्डअप जो हुआ है वो चीज़ दिखाने के काम आता है। अब क्या होता है, इनको थोड़ा एक्सपीरियंस भी मिल गया। अब यहाँ पे जब ये कोई दूसरी Gallery में, कोई थोड़ा सा रेपुटेड Gallery में ट्राई करेंगे कि यहाँ पे हमें मिल जाए, तो अपना पुराना एक्सपीरियंस कि हमने यहाँ यहाँ पे किया हुआ है, ये बात दिखाना सामने वाले को ऑटोमेटिकली थोड़ा कन्विंस करने के भी काम आता है। अब डायरेक्टली किसी में जाओगे और बोलोगे कि मैं फर्स्ट टाइम कर रहा हूँ, फिर से मैं आपको ध्यान आपका आकर्षित करता हूँ एक बिजनेस ओनर के एंगल से। मान लो मेरी Gallery ओन कर रहा हूँ मैं और कोई आर्टिस्ट मेरे पास आया, और अब देखो गलती ना किसी किसी की होती नहीं है। हम क्या मान लेते हैं कि ये आदमी तो हमें अलाउ नहीं कर रहा है, मतलब ये ख़राब है। हर कोई अपने अपने सेल्फिश नज़रों से चीज़ों को देखता है। एक बार आप खुद सोचना, जो आदमी Gallery चला रहा है, जिसने कई साल से उस Gallery की रेपुटेशन बनाई है, जिसने एड़ी चोटी का जोर लगा के दिन रात मेहनत करके एक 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 कनेक्शंस बना बना के बना बना के बना बना के कई साल तक उस Gallery का नाम बनाया है, क्या उसके मन में भी डर नहीं होगा कि मैं किसी को भी अलाउ कर दूं और इसके वजह से नाम खराब हो जाए तो इतने साल की मेहनत पे पानी फिरेगा या इतना ज़्यादा बुरा इंपैक्ट पड़ेगा? तो वो अपने एंगल से सही सोच रहा होता है। ओके, तो अगर मैं एक Gallery चला रहा हूँ, बहुत टाइम्स तक मुझ-, मैंने उसकी रेपुटेशन बनाई है, मेरे पास लिमिटेड एरिया है, लिमिटेड जगह है, मैं लिमिटेड ही लोगों को ले सकता हूँ, तो ऑब्वियस सी बात है मैं ऐसे ही किसी को भी अलाउ नहीं कर दूंगा इस Gallery में आर्टवर्क लगाने के लिए। मैं प्रॉपर चेकिंग करूंगा कि पर्सन काम का है नहीं है, कर पाएगा नहीं कर पाएगा, कर पाएगी नहीं कर पाएगी, सौ चीज़ें हैं। क्योंकि सिर्फ आर्टवर्क लगाना नहीं होता, बहुत सारी चीज़ें मैटर करती हैं। जैसे कि एक आर्टिस्ट का प्रेजेंटेबल होना, एक आर्टिस्ट का बिहेवियर कैसा होगा, एक आर्टिस्ट कैसे क्लाइंट से बात कर रहा है। आप एक बार सोच के देखो, आप एक Gallery के ओनर हो, आपने बहुत रेपुटेशन बनाया उस Gallery के अंदर, जो हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल्स आ रहे हैं, जो अमीर लोग आ रहे हैं, उनके हिसाब से आपने सब कुछ साफ सुथरा सब कुछ करके रखा है, क्योंकि उनका आने से ही आपके Gallery की वर्थ ऑटोमेटिकली बढ़ जाती है। ये सारी चीज़ें बिजनेस के एंगल से आप समझ रहे हो। अब कोई ऐसा व्यक्ति आता है जिनका आर्टवर्क अच्छा है, लेकिन जब वो बात कर रहा है तो जिस टाइप से वो बात कर रहा है, ऑटोमेटिकली जो पर्सन, जो गेस्ट आपने बुलाए हैं उनको इंसल्ट फील हो रहा है, उनको ऐसा लग रहा है यार ये कैसे बात कर रहा है, वो इस टाइप से कैसे बिहेव कर रहा है। ऑटोमेटिकली वहाँ से वो पर्सन वापस चला जाएगा और आपने अपना नेटवर्क, आप जिन जिन पर्सन के साथ आप कनेक्शन बनाए थे आप खो दोगे। तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें जो आपको सोचनी होगी थोड़ा बिजनेस के एंगल से। तो एक बिजनेस, अब देखो Gallery भी बिजनेस है, एग्जीबिशन जो कर रहे हैं वो भी बिजनेस है, सब बिजनेस ही है। तो उनके नज़र से ही चीज़ें आपको समझनी होगी कि सिर्फ आर्टवर्क लगाना भी काफ़ी नहीं होता, उस आर्टिस्ट का नाम बनना, वो आर्टिस्ट की रेपुटेशन कैसी है, वो आर्टिस्ट इस चीज़ को संभाल पाएगा नहीं संभाल पाएगा, वो अपनी पेंटिंग लगा के खड़ा है, सामने वाले से प्रेजेंटेबल हो पाएगा नहीं हो पाएगा, ये सारी चीज़ें छोटी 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 अलग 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 स्किल्स के अंदर आती हैं। अब आप ये नहीं बोल सकते कि हाँ मेरा तो आर्ट स्किल बहुत अच्छा है तो मैं काफ़ी हूँ, बाकी चीज़ें भी सीखनी पड़ेंगी क्योंकि वो गेम का पार्ट है। ओके, तो ये चीज़ हो गई। अब जब आदमी ये लोकल गैलरीज में आसपास कहीं लगा लेता है, उसके पास फ़ोटोज़ वीडियोज़ होती हैं, उसके बेस पे वो कहीं और दिखा के वहाँ पे एंट्री कर पाता है, फिर वहाँ पे वो प्रेजेंट करता है, प्रेजेंटेबल होता है, अच्छे से प्रेजेंट करता है, फिर आगे उसको दिखा पाता है। तो ऐसे कर कर करके धीरे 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 गेम आगे बढ़ता है। लेकिन अब ये सवाल आता है, क्या Gallery में जाना वर्थ इट है कि Gallery में जाएँ नहीं जाएँ, कितना फ़र्क पड़ जाएगा? मतलब ठीक है ये सारी चीज़ें हैं, लेकिन जाना भी चाहिए कि नहीं जाना चाहिए, इसके ऊपर भी बात करते हैं। मैं एक बार इंडियन आर्ट फेयर के अंदर गया था। इंडियन आर्ट फेयर में मेरी बहुत पुरानी वीडियो आप देखोगे तो आपको मिलेगी, कुछ साल पहले, मतलब 2018-19 के आसपास की वीडियो शायद होगी मेरी पुरानी सी। उस समय मुझे ये सब थॉट्स नहीं थे, मैं अभी बहुत बिगिनर टाइप का आदमी था कि हाँ देख रहा हूँ समझ रहा हूँ। धीरे धीरे जब बिजनेस सीखना शुरू किया तो समझ में आया कि कैसे चीज़ें होती हैं। वहाँ पे इंडियन आर्ट फेयर में मैं गया, ठीक है, तो ऐसे बूथ बने हुए हैं अलग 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 अलग, ठीक है, एक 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 सबको एरिया, एक एक एरिया सबको दिया गया है। ये एरिया एक जन को दिया गया है, ठीक है, ये वाला एरिया एक जन को दिया गया है, ये वाला एरिया एक जन को दिया गया है। तो अलग अलग बूथ मिलते हैं, ठीक है। इस जगह पे एक आर्टिस्ट अपना प्रेजेंटेबल अपना प्रेजेंट कर रहा है, एक आर्टिस्ट यहाँ पे अपने आप को प्रेजेंट कर रहा है, एक आर्टिस्ट यहाँ पे खड़ा है ये अपने आप को प्रेजेंट कर रहा है, एक आर्टिस्ट यहाँ पे है ये अपने आप को प्रेजेंट कर रहा है। तो ये सारी चीज़ें लगी हुई हैं। एक एक एरिया की प्राइस जो थी वो पचास हज़ार, किसी एरिया की प्राइस एक लाख, किसी एरिया के जो बड़ा एरिया है थोड़ा सा उसकी प्राइस डेढ़ लाख, दो लाख ऐसे करके थी। अब कहने की बात है यार इतना कॉस्टली पड़ रहा है यहाँ पे आर्टवर्क लगाना, यहाँ पे जाना वर्थ इट है नहीं है क्या है। अब अगेन आपको बिजनेस माइंडेड होना पड़ेगा ये सब खेल को समझने के लिए। जितना रेप्यूटेड एरिया में आर्टिस्ट एक बार काम कर लेता है वो किसी और को दिखाने के लिए काम आता है। हर चीज़ दिखाने के लिए होती है, एक बार समझना इस चीज़ को। जहाँ पे नाम बनता है, ब्रांड बनता है, ऑटोमेटिकली वो सेल होता है। ओके, एक आर्टिस्ट के अंदर, एक आर्टिस्ट के नाम से अगर दस चीज़ें जुड़ी होती हैं कि आर्टिस्ट ने ये किया था, ये किया था, ये किया है, ये किया है, ये किया है, ऑटोमेटिकली नाम बनेगा। ये प्रॉपर सिंपल बिजनेस है। ओके, तो यहाँ पे जिस आर्टिस्ट ने अपना आर्टवर्क लगाया, ओके, मान लो एक आर्टिस्ट ने यहाँ पे एक छोटे से एरिया का एक लाख पे किया और आर्टवर्क लगाया। ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे जो आदमी आएंगे, जो विजिटर्स आएंगे, वो भी छोटे मोटे विजिटर नहीं होंगे। ऐसा नहीं कि गली के कोई आदमी निकल के घूमते फिरते आ रहा है जिसको आर्ट की कोई कदर नहीं है। सिंपल सी बात है, आर्ट का फेस्ट है तो आर्ट लवर्स ही आ रहे होंगे। और अगर उस फेस्टिवल का नाम अच्छा खासा है, मतलब उस उस चीज़ ने अच्छा खासा नाम बनाया हुआ है, कई साल से अपना नाम बिल्डअप किया हुआ बिल्डअप किया हुआ है। जैसे एग्जांपल के तौर पे शार्क टैंक का आपने नाम सुना होगा। शार्क टैंक इंडिया का नहीं है, शार्क टैंक यूएस में शुरू हुआ था। यूएस में बहुत बड़ा बन गया, बहुत नाम बन गया, तो वो नाम को जब यूज़ किया गया इंडिया में तो ऑटोमेटिकली बहुत ज़्यादा प्रॉफिटेबल रहा वो। तो वैसी कोई भी चीज़ होती है, इंडियन आइडल और जितने भी रियल रियलिटी शोज बनते हैं, जब वो हिट हो जाते हैं तो ऑटोमेटिकली सीजन टू, सीजन थ्री आता है। बहुत सारे सीजन आने के बाद अगर उसकी टीआरपी गिरने लग जाती है तो फिर कुछ नया लेके आते हैं। तो वैसे ही जब Gallery के नाम से कोई चीज़ सेल हो रही होती है, वो नाम अच्छा खासा बिल्डअप हो जाता है, तो उसका सीजन टू अगले साल होगा, ये अगले साल होगा, अगले साल होगा करके वो चीज़ें चलती हैं। ओके, तो मान लो एक फेस्टिवल इंडिया का बहुत बड़ा आर्ट का फेस्टिवल लॉन्च हुआ और वहाँ पे उसका नाम, क्योंकि बहुत साल से वो धीरे धीरे बड़ा हो रहा था, काफ़ी नाम हो गया, आर्टिस्टों ने आया, उसका रेट भी इसलिए बढ़ता है, धीरे जितना नाम बढ़ेगा उतना रेट बढ़ेगा। तो यहाँ पे सारे जो आर्ट के खरीदने वाले व्यक्ति थे वो भी आने वाले हैं, सबको पता है, तो रेट अपने आप यहाँ पे इंक्रीज हो जाता है, तो अच्छी खासी रेट यहाँ पे रहती है। तो ऑब्वियस सी बात है, जो पेंटिंग यहाँ पे लगी होती है, जो इस आर्टिस्ट ने यहाँ पेंटिंग लगाई, अगर उस पेंटिंग की एक्चुअल प्राइस दस हज़ार भी है तो आर्टिस्ट अपने आप उस पेंटिंग को पचास हज़ार, अगर प्राइस पंद्रह हज़ार नॉर्मली वो सेल करते हैं पंद्रह हज़ार में, तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे पचास पचहत्तर हज़ार, अस्सी हज़ार, एक लाख, डेढ़ लाख प्राइस रख देते हैं उस उस पेंटिंग के, जो बहुत सस्ते में भी सेल करते हैं वो नॉर्मली। मान लो अगर मैं एक पेंटिंग दस हज़ार की सेल करता हूँ, सिंपल सी एक एक आइडिया दे रहा हूँ आपको, अगर मैं एक नॉर्मल पेंटिंग दस हज़ार की सेल करता हूँ तो अगर मैं एक बहुत अच्छी गैल एग्जीबिशन या Gallery में अपना आर्टवर्क लगाऊंगा तो मैं कभी भी उसकी प्राइस दस हज़ार नहीं रखूँगा, क्योंकि वहाँ पे क्या होता है ना, रेट कम करना मतलब बेवकूफ़ी होता है। सिंपल समझो, अगर मैं आपको, आप अमेज़न पे जाओ, कहीं पे भी सामान खरीदने जाओ और आपको दो पेन रखा हुआ दिखे, एक का दाम है पाँच रुपया, एक का दाम है पाँच सौ रुपया, तो आपको खुद दिमाग में आएगा ये पाँच सौ रुपया है तो अच्छा क्वालिटी का होगा, भले ही सेम होगा लेकिन ये क्वालिटी अच्छी होगी। अपना दिमाग वैसे ही काम करता है कि प्राइस महंगी चीज़ है तो कुछ तो बात होगी तभी ये महंगा है। तो रेट वेट उन सब का भी फर्क पड़ता है। जैसे अच्छे रेस्टोरेंट में जाओगे तो खाना वही मिलेगा, महंगा खाना मिलेगा, क्योंकि एनवायरनमेंट का, वहाँ पे जिस टाइप के लोग आते हैं उन सबसे रेट बढ़ जाता है, क्योंकि पे करने वाले कैपेसिटी वाले लोग वहाँ पे होते हैं। तो यहाँ पे जिस टाइप की ऑडियंस आएगी या जिस टाइप का वहाँ पे रेट रखा गया है उसके हिसाब से प्राइस बढ़ा के लगाना एक इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है। तो यहाँ पे सब आर्टिस्ट अपना रेट बढ़ा के लगा दिया उन्होंने, सब कुछ कर दिया। अब क्या होता है कि इस जगह पे मेरा आर्टवर्क लगा है, ये चीज़ एक बहुत बड़ा आ, पोर्टफोलियो में हमारा नाम ऐड हो जाता है कि हमारा आर्टवर्क वहाँ पे लगा गया लगाया गया था। अब यहाँ पे कोई सेलिब्रिटी आता है मान लो, क्योंकि इनका कनेक्शंस है सेलिब्रिटी लोगों के साथ भी सब कुछ, तो कोई एक मूवी का एक्टर आ गया, कोई कुछ आ गया, तो उनके साथ फोटो खिंचा लिए, उनके साथ आर्टवर्क के साथ फोटो खिंचा लिए, थोड़ा सा वो मीडिया कवरेज भी हो जाता है, कोई मीडिया वाले आ जाते हैं, वो कवरेज मिल जाता है। तो वो जो मिलता है एक्सपोजर, वो चीज़ की वजह से एक आर्टिस्ट को उसकी रेपुटेशन बिल्डअप करने में फ़ायदा मिलता है। तो अगर मैं एक लाइन में ये पूरा खेल समझाऊँ तो पूरा खेल पूरा खेल पूरा खेल पर्सनल ब्रांडिंग का है कि एक आर्टिस्ट अपनी पर्सनल ब्रांड कितना बनाना चाहता है, कितना बना रहा है, कितना नाम बना रहा है। उस पूरी Gallery, एग्जीबिशन, ये वो सौ ताम झाम करने का पूरा एक लाइन का खेल है पर्सनल ब्रांड बनाना। पेंटिंग सेल करना नहीं, पर्सनल ब्रांड बनाना खेल है। क्योंकि पर्सनल ब्रांड अगर बन जाएगा तो जो पेंट, जो आप दस हज़ार की दस हज़ार की सौ घंटे तक, दस दस, दो दो साल तक, दस दस साल तक मेहनत करके अगर आप दस हज़ार की दस पेंटिंग सेल करके एक लाख कमा रहे हो और अगर अच्छा खासा नाम बिल्डअप हो जाता है तो एक झटके में एक पेंटिंग एक लाख की सेल हो जाती है, तो बात बराबर हो जाती है। Okay, that is why personal brand is so much important. तो ये सारी एग्जीबिशंस, गैलरीज आर्टिस्ट बार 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 करते हैं ताकि उनका नाम बिल्डअप हो सके। अब देखो, मैं एक चीज़ आपको और बताता हूँ, ये चीज़ आज इतनी मैटर क्यों नहीं करती है। पहले ज़माने पे ये गैलरीज, एग्जीबिशन का रोल बहुत बड़ा था, लेकिन आज इनका रोल बहुत कम हो गया है। आज इनकी वैल्यू बहुत कम हो गई है। स्पेशली जब जब कोविड आया था, जब गैलरीज बंद पड़ी थी, एग्जीबिशंस वगैरह सब बंद पड़े थे, तो सारे लोगों को ये चीज़ बात भी क्लियर हुई कि हमें ऑनलाइन शिफ्ट होना ज़रूरी हो गया है। तो जो Gallery पहले सिर्फ फिजिकली अवेलेबल थी, आज वो ऑनलाइन भी है। आज वो अपने सोशल मीडिया को भी यूज़ कर रही है। आज वो अपना कंटेंट क्रिएशन पे भी फोकस कर रही है। जो पेंटिंग पहले गैलरीज में लाखों लाखों में सेल होती थी, उन सब के भी अपने अपने आप सोशल मीडिया पे पेजेस वगैरह आप थोड़ा सा भी सर्च करोगे तो आपको मिल जाएंगे। तो ऑनलाइन एक बहुत मेजर शिफ्ट हुआ कोविड के बाद। ओके, सारे गैलरीज, सारे एग्जीबिशंस, इन सबको भी समझ में आया कि हम अगर ऑनलाइन ग्रो नहीं करेंगे तो हमारा फिजिकली जो हमारा लोकेशन है वो भी किसी का वैल्यू नहीं रहेगा, क्योंकि कोई और पर्सन, कोई और कॉम्पिटिटर या कोई दूसरी Gallery बाजी मार लेगी, वो ऑनलाइन ग्रो कर जाएगी, उनका नाम डेवलप हो जाएगा। ठीक है, अब देखो क्या होता है। एक चीज़ होती है जिसको बोलते हैं याद रहना। कोई चीज़ को जब तक आप बार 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 नहीं करोगे तो आपको वो चीज़ भूल जाएगा, आप वो सामने वाला आपको भूल जाएगा। आप किसी को बार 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 दिखते रहोगे तभी सामने वाला आपको याद रखेगा, नहीं तो आप उसके दिमाग से निकल चुके होगे। आज का ज़माना इतना चेंज हो चुका है। पहले का टाइम था जब आदमी बहुत ठहराव के साथ काम करता था, बहुत फुर्सत में काम करता था, एक एक चीज़ के लिए समय निकाल के जाता था। आज हमारा सिचुएशन ऐसा है कि हम सौ चीज़ एक साथ करना चाहते हैं, दस चीज़ें दिमाग में चल रही होती हैं। तो ऐसा बहुत कम हो गया है कि आदमी अलग से पूरा दिमाग खाली करके अलग से जाए, आर्टवर्क को ले और उसके बारे में सोचे। आज ऐसी चीज़ें हैं कि हमें बहुत फास्ट दुनिया चल रही है। और क्या होता है, अब बहुत डिफिकल्ट हो गया है किसी के दिमाग में अपना नाम बनाना, अपनी पहचान बनाना, अपना रेपुटेशन बनाना। ओके, तो जब तक अगर आप इस Gallery वाले रास्ते से काम कर रहे हो, ये Gallery जा जाके अपनी पेंटिंग लगाना, एग्जीबिशंस में बार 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 एग्जीबिशन लगाना। तो अगर आप बार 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 नहीं दिखाई दे रहे हो यहाँ पे और आप सोच रहे हो कि मैं एक एग्जीबिशन में जाऊंगा और मेरा नाम बन जाएगा, तो वो चीज़ भी अब बंद हो गई है। अगर मुझे एक्चुअल में कनेक्शंस बनाने हैं, जैसे मान लो, सिंपल समझना, सिंपल, ठीक है, मेरी ये Gallery है, मैं इस Gallery का ओनर हूँ, ठीक है, एक आर्टिस्ट है, वो आते हैं एग्जीबिशन में पेंटिंग लगाते हैं, बहुत अच्छे आर्टिस्ट हैं, अच्छा खासा नाम है उनका, उनका काम भी बहुत अच्छा है, उन्होंने छोटी छोटी गैलरीज में कई कई बार नाम बनाया, काम किया है, या फिर उनका आर्टवर्क इतना अच्छा है कि मैं उनको अलाउ कर देता हूँ कि आइए आप पेंटिंग लगाइए, मैं चार्जेस वगैरह ले रहा हूँ लेकिन उनको अलाउ कर रहा हूँ आर्टवर्क लगाने के लिए। तो अगर वो एक बार आएंगे, आर्टवर्क लगाएंगे और गायब हो जाएंगे, तो मैं उनको भूल जाऊंगा। मुझे याद रहे वो इंसान, इसके लिए ज़रूरी है कि वो यहाँ बार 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 आके अपना आर्टवर्क लगाते रहें, ये ऑब्वियस सी बात है, क्लियर है। तब क्या होगा, धीरे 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 मेरा उनके साथ कनेक्शन बन जाएगा। तब मैं बोलूँगा यार आप तो बार बार मेरे पास आते हो, चलो आज मैं आपको इनसे मिलवाता हूँ, या मेरा कहीं और मैं उनको कनेक्शन बनवाता हूँ। तो पीछे पड़े रहना पड़ता है। अब क्या होता है, सबके लिए वो चीज़ बस की बात नहीं है। मतलब कि अगर आप ऐसा सोचते हो कि आप दो चार साल तक दो लाख तीन लाख रुपए जमा करोगे, उसके बाद एक अच्छी खासी Gallery में जाओगे, एक बड़ी सी Gallery में, और वहाँ पे अपना पेंटिंग लगा दोगे, ठीक है, अगर आप ये सोचते हो और आपने मान लो चलो आपने दो लाख रुपए जमा किया बहुत मेहनत से, और आपने यहाँ पे दो लाख रुपया उस पूरे एग्जीबिशन में लगा दिया अच्छे रेपुटेड रेपुटेड Gallery में, तो आपका दो लाख खत्म हो गया, आपका एक नाम जुड़ गया कि हाँ हमने यहाँ पे Gallery में काम किया था, बट उसका कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा। ओके, फ़ायदा तब मिलता जब उस Gallery में आप कम से कम पाँच दस पंद्रह बीस बार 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 गए होते, बार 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 लोग आपको देख रहे होते, बार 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 सेम पर्सन से आप मिल रहे होते, बार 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 सेम ओनर से सेम नेटवर्क्स आप बना रहे होते, उनसे कनेक्शन बन रहा होता। क्योंकि सिर्फ डेटा कलेक्शन करना तो चलो एक बात है, एक होता है रिलेशनशिप बिल्डअप करना। मैं डेटा एक बार ले लूंगा लेकिन रिलेशन बिल्डअप नहीं करूंगा, उनको नर्चर नहीं करूंगा, तो वो लोग भूल जाएंगे। ओके, तो ये चीज़ें बहुत मैटर करती हैं। तो या तो आप अंबानी के बच्चे होने चाहिए ताकि आप अनलिमिटेड टाइम उस जगह पे जा सको, या तो आप समझदार होने चाहिए। समझदार कैसे होना है अब मैं आपको समझाता हूँ, ठीक है। कुल मिला के गोल क्या है अब मैं आपको बताता हूँ। कुल मिला के गोल ये है, कुल मिला के गोल ये है कि ये आप हो, ठीक है, ये आप हो, आप Gallery क्यों जा रहे थे या एग्जीबिशन क्यों जा रहे थे, आपके कनेक्शंस बने, ठीक है। आप क्यों जा रहे थे? ताकि आप आर्टवर्क को दुनिया को दिखा सको। तो आप अपने आप को एग्जिबिट कर रहे थे, अपने आर्टवर्क को, अपनी कला को, अपने आर्टवर्क को एग्जिबिट कर रहे थे, लोगों से कनेक्शन बना रहे थे। आप बार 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 आपको जाना ज़रूरी है वहाँ पे, बार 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 जाना ज़रूरी है। तो बार बार जाओगे तो क्यों जाओगे? ताकि लोग आपको याद रखें। ओके, रिकॉल वैल्यू उसको बोलते हैं, रिकॉल वैल्यू।
तो आपको रिकॉल हो सके, बार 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 लोग आपको देख सकें, सेम लोगों के साथ आप नेटवर्क बना सको, कनेक्शन बना सको। फिर क्या होगा, आपको लीड्स मिलेंगी, आपको डेटा मिलेगा, ठीक है। जो लोग आप में, आपके आर्टवर्क में इंटरेस्टेड थे या जिनको आपका आर्टवर्क पसंद आया था, उनके कनेक्शंस, उनके नेट, उनका डेटा, उनका लीड्स आपको मिलेगा, सो that कल की डेट में उनके पास कोई दूसरा काम हो या कहीं और पे उनको आपकी ज़रूरत हो तो आप कनेक्शन बना सको। आप उस Gallery के थ्रू ही नहीं मिलोगे, वहाँ तो आप एक बार कनेक्शन बना लिए, अब ऑब्वियस सी बात है आप डेटा उनका लोगे तब जाके फ्यूचर में हम उनको संपर्क कर पाओगे। तो ये सारी चीज़ें आप करने के लिए जाते थे, ठीक है। पहले Gallery का ये रोल था, Gallery का रोल एक्चुअल में यही है। आज जो सबसे बड़ी पावर आपके हाथ में है वो है आपका सोशल मीडिया, ठीक है। सोशल मीडिया के अंदर ही ये सारी चीज़ें आप कर सकते हो, बशर्ते आपको सोशल मीडिया यूज़ करते वक्त दिमाग लगाना होगा। रैंडमली बस पागलों की तरह सोशल मीडिया पे पोस्ट करना काफ़ी नहीं है, ओके। अब सिर्फ ये चीज़ भी ऐसी है कि आपको मिल रही है Gallery के थ्रू, लेकिन ये भी होता है कि आपके पास और भी स्किल्स होती हैं। आपकी आर्ट स्किल्स के अलावा आप वहाँ पे प्रेजेंट कैसे कर रहे हो, आपको प्रेजेंटेबल होना पड़ेगा, आपको अपनी चीज़ों को शेयर करना आना चाहिए, ठीक है। आपको बेसिकली स्टोरी टेलिंग आनी चाहिए। मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, ये इस, इस लाइन को ध्यान से सुनना, एक बार देखना, ठीक है। Products tell, stories sell. Products, products आप सिर्फ बता पाओगे, बिकती कहानियां हैं। आपको क्या लगता है ये जितने भी रियलिटी शोज बनते हैं यहाँ पे क्यों इतने साल से ये, ये हो गया, ये लड़की की कहा, इसकी, इसकी, इसकी बहुत स्ट्रगल स्टोरीज थी। मैं आपको एक, एक कड़वा सच बताऊं, आप में से कई लोगों को पता भी होगा, कई बार रियलिटी शोज़ में अगर किसी की कहानी, बैकग्राउंड स्टोरीज़ बहुत स्ट्रांग नहीं होती कि उसकी मम्मी को ऐसे तबीयत ख़राब थी, उसके घर में इसकी डेथ हो गई थी, ये हो गया था, वो हो गया था, ऐसे कहानी नहीं रहती ना किसी के पास, तो उसको रियलिटी शो में लेते भी नहीं है, क्योंकि उसकी कहानी अगर सेल नहीं होगी तो उसके शो की टीआरपी नहीं बढ़ेगी। और ये फैक्ट है। देखो, जब तक इन चीज़ों को बोलते रहोगे ना ये सब घटिया है, ये सब बेकार है, आप सोचते रहोगे कि दुनिया मेरे हिसाब से चलनी चाहिए, तो नहीं होगा। आपको दुनिया को समझना पड़ेगा, दुनिया कैसे चल रही है, और आपको अपने आप को समझदार बनाना पड़ेगा। That is why I feel ये सारी वीडियो मुझे शेयर करना ज़रूरी है। I know ये सारी वीडियो थोड़ी कड़वी सी भी लगेंगी बहुत लोगों को, लेकिन रियलिटी है ये। ओके, फैक्ट्स, प्रोडक्ट्स आप बताते हो, लेकिन स्टोरीज सेल होती हैं। कोई भी पेंटिंग या कोई भी आर्टवर्क इसलिए सेल नहीं होता कि मेरे आर्टवर्क की क्वालिटी अच्छी है या मेरे आर्टवर्क में ना मैंने महंगे महंगे सामान इस्तेमाल किए हैं, वो सब फैक्ट्स हैं। आपको स्टोरीज बना, बनानी आनी चाहिए और आपको स्टोरीज एक्चुअल में आपको वो कला आनी चाहिए कि आप हर बात में स्टोरी बना सको। वो कला होती है एक, वो भी एक आर्ट होता है। ओके, सिर्फ पेंटिंग बनाना आर्ट नहीं है, बात को शेयर कर पाना, कम्युनिकेट कर पाना, अपनी फीलिंग्स को बोल के समझा पाना, ये सब भी कला है और ये सब भी आपको डेवलप करना पड़ेगा, आप मानो या ना मानो। अगर आप सोचते हो कि नहीं मेरा आर्टवर्क बना लिया मैं काफ़ी है, मैं अपने आप मेरा जीवन चल जाएगा, you have to learn everything which is required in your journey. Okay, so अगर एक आर्टिस्ट अपने आप को सेल कर रहा है और वो बता पा रहा है अपनी स्टोरीज को, अपनी पूरा थॉट को, तब जाके सामने वाला उससे कनेक्ट करता है। इंसान इंसान से कनेक्ट करता है। आपका आर्टवर्क बस एक ज़रिया है आपके थ्रू कनेक्शन बनाने का। ओके, मैंने हमेशा ही लाइन बोली है, मैं फिर से बोल रहा हूँ बोल रहा हूँ आर्ट सेल नहीं होता, आर्टिस्ट सेल होता है। तो स्टोरी टेलिंग स्किल्स, अपने आप को प्रेजेंट करना, कितने अच्छे तरीके से आपने प्रेजेंट किया है, वो सारी चीज़ें मैटर करती हैं। आप अगर पचास हज़ार की पेंटिंग बोल के लगा रहे हो या दो लाख की पेंटिंग बोल के लगा रहे हो, तो आपको देख के भी सामने वाला मानेगा कि हाँ इसकी वैल्यू इतनी होगी कि नहीं होगी। सोचना इस चीज़ को एक बार। ओके, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे एक बार मान के चलो आप किसी आप खाना खाने जाते हो और एक आदमी आता है गंजी पहन के, टावल टांग के, हाफ पैंट पहन के, एकदम गंदा सा, और आपको एक प्लेट खाना देता है, तो आप अपने दिमाग में मान, मान लोगे कि सस्ता ही खाना होगा। लेकिन एक आदमी कोट पहन के आ रहा है, अब मैं कोट पहन रहा है वो रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ कि कोट पहन के खड़े हो जाना Gallery में जाके, मैं आइडिया दे रहा हूँ, वो साइकोलॉजी समझा रहा हूँ आपको कि वो प्रॉपरली आ रहा है, नीट एंड क्लीन होकर आ रहा है और अच्छे से बात कर रहा है कि जी sir let me tell let me know कि आप क्या खाना चाहो, जब मतलब एक लहजे में प्रॉपरली बात कर रहा है, तो ऑटोमेटिकली आपको फील हो रहा है भाई भाई थोड़ा सा मतलब कि एक्चुअल में सोफिस्टिकेटेड आदमी है, थोड़ा सा महंगा लग रहा है। ये बेसिक बेसिक साइकी है। ओके, तो ये सारी चीज़ें आ जाती हैं जब आदमी किसी Gallery में कहीं शो पे अपने आप को प्रेजेंट कर रहा होता है, क्योंकि आदमी उससे कनेक्शन बना रहा होता है और इससे ना ट्रस्ट फैक्टर भी डेवलप होता है। मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि फेक बनो, कि नकली इंसान बन जाओ, आप जैसे हो वैसे रहो, बट अंडरस्टैंड ये सारी चीज़ें आपको जब वहाँ पे प्रेजेंट करोगे, आप कनेक्शन बनाओगे, तो सामने वाले को ट्रस्ट बनाने में हेल्प करेंगे। अगर कोई एक लाख की दो लाख की आर्टवर्क ले रहा है या उसके बारे में सोच रहा है कि मुझे ये लेना है, तो वो किसी से भी नहीं उठा लेगा, वो भी किसी और को दिखाने के लिए ले रहा है। अगर कोई आदमी, कोई करोड़पति आदमी कोई Gallery में जाता है, वहाँ से दो दस लाख की पेंटिंग खरीद के लाता है, तो वो सिर्फ इसलिए नहीं खरीदता कि आर्टवर्क उसका फेवरेट था, वो इसलिए भी खरीदता है कि इसको मैं अपने घर पर लगाऊंगा और दूसरे लोगों को दिखाऊंगा। जितने भी एक हाई नेटवर्थ के लोग होते हैं, जो अमीर कैटेगरी में आते हैं, जो तो वहाँ पे ना दिखावा बहुत मैटर करता है, एस्पिरेशन वैल्यू बहुत बढ़ जाती है। क्यों ये सारे जितने भी प्रोडक्ट्स होते हैं, एप्पल के प्रोडक्ट्स होते हैं, वो एस्पिरेशन में क्यों वर्क करते हैं? क्योंकि लोग चाहते हैं हम किसी और को दिखाएं वो चीज़। ओके, और ये ह्यूमन साइकी है, ये बात नहीं कि इंसान खराब है, ये सब में ये सब ना बचकानी हरकत है, हम सोचते हैं इंसान खराब है, वो ह्यूमन साइकी है। आपके पास भी कोई अच्छी चीज़ आएगी, आप किसी और को दिखाना चाहोगे। आपने दो किताबें पढ़ ली, आप अपने दोस्त को बताते हो मैंने ये किताबें पढ़ा हूँ, वो ह्यूमन साइकी ऐसा वर्क करती है। आपने कोई अच्छा एपिसोड देख लिया, कोई कोई मूवी देख ली, आप बताते हो कि मैंने वो देखा, तूने देखा कि नहीं, अभी तक नहीं देखा यार, अभी तक इतना अच्छा मूवी कैसे नहीं देखा। आदमी चाहता है हर चीज़ बताना जो उसके पास है, भले वो फिजिकल हो, नॉलेजेबल हो, थॉट में हो, दिमाग में हो, कुछ भी हो। तो ये चीज़ें ह्यूमन साइकी की है, ह्यूमन साइकोलॉजी के अंदर है। तो जब आदमी कोई महंगी चीज़ लेता है, महंगी पेंटिंग लेता है, ऑब्वियस सी बात है वो किसी भी ऐसे रफली रैंडमली किसी से भी नहीं लेगा कि किसी और को वो बता ना सके। तो वो प्रॉपरली बताएगा कि एक आर्टिस्ट है, उनके पीछे उनका ये थॉट था। वो पेंटिंग जब लगाएगा उसके सामने घर में चार लोग आएंगे, ऑफिस में चार लोग आएंगे, पूछेंगे ये पेंटिंग कहाँ से ली, क्या है, इसके पीछे का थॉट क्या है, क्यों है, वो पीछे बताएगा कि इस पेंटिंग का ना ये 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 था, ये थॉट था। तो बहुत सारी चीज़ें मैटर करती है। अगर आप थोड़ा सा बिजनेस एंगल से सोचना शुरू कर दोगे तो अपने आप ये सारी चीज़ों के पीछे पीछे की भी स्टोरी आपको दिखने लग जाएंगी। आप लोगों को बताना नहीं पड़ेगा, आप समझदार हैं एंड I believe कि अभी ये सारे पॉइंट्स आप क्लियरली समझ पा रहे होंगे। सो, The point is social media. Social media आज के टाइम पे बहुत बड़ा फैक्टर है। सोशल मीडिया पे जब आप कंटेंट बनाते हो, जब आप वीडियोस बनाते हो, तो इसलिए मैं बोलता हूँ कि सिर्फ सोशल मीडिया पे ना अपने आर्टवर्क की फोटो पोस्ट मत करो। आपका चेहरा दिखना ज़रूरी है। जितना आप दिखते हो पर्सनली, आपका खुद दिख रहे होते हो, उतना आपका ट्रस्ट बिल्डअप होता है, उतना लोग आपको जान पाते हैं। ऐसा नहीं होता कि लोग आपके आर्टवर्क को देख रहे हैं और पता नहीं चल रहा है किसका आर्टवर्क है। ये दिमाग से निकाल दो कि आपके आर्टवर्क को देख के दुनिया में कोई भी इंसान रुकेगा। इस बात को दिमाग में डाल लो आज। दुनिया में कोई भी आपका आर्टवर्क देख के नहीं रुकेगा। अगर रुक भी गया तो वो बस देखेगा हाँ अच्छी है, अच्छा है, ओके। वो कहीं से वो सोच के नहीं आएगा कि मुझे खरीद लेना है या इसको ले लेना है। आर्टवर्क देख के कोई नहीं आएगा आपके पास। आपका आर्टवर्क अच्छा होना ज़रूर चाहिए, क्योंकि आप दिख रहे हो तब जाके आपके थ्रू वो आर्टवर्क लेने के चांसेस बढ़ जाते हैं। बट ऑब्वियस सी बात है, आपको दिखना ज़रूरी है, आपको कनेक्शंस बनाने ज़रूरी हैं। अगर ऐसा ही होता तो Gallery में आदमी सिर्फ पेंटिंग टांग के घर में बैठता। आदमी क्यों वहाँ पेंटिंग के सामने खड़ा होता है, पेंटिंग के बारे में पूरी पूरा इन्फॉर्मेशन लिखता है कि पेंटिंग कैसे बनाई मैंने, क्या विचार था, क्या था, सब लिखता है, प्लस खड़ा होता है, फिर सामने से बताता भी है। वो सारी चीज़ें होनी ज़रूरी है। सिर्फ पेंटिंग लगा के अगर मैं घर में बैठ जाऊं तो उस एग्जीबिशन में पार्टिसिपेट करने का कोई वैल्यू था भी नहीं, ओके। आपका होना ज़रूरी है उस जगह पे। तो वैसे जब आप सोशल मीडिया को यूज़ करो, वो दिखना ज़रूरी है, वो कनेक्शन बनाना ज़रूरी है। अब जिस तरीके से आप सोशल मीडिया, अब आप गैलरीज इन सब का जब बिजनेस को समझ रहे हो, तो उस एंगल से अगर आप सोशल मीडिया को यूज़ कर रहे हो प्रॉपरली, कनेक्शंस बना रहे हो, तो सोशल मीडिया में जो गैलरीज काम करती हैं कि लीड्स लेके आना, डेटा कलेक्शन करना, आपको वो सारी चीज़ें सोशल मीडिया में करनी आनी चाहिए। अगर आप, मैं अगर एक एजुकेशनल कॉन्टेंट बना रहा हूँ, मैं अपने आर्ट वर्क के बारे में, अपने थॉट्स, अपने आर्ट की पेंटिंग के बारे में कुछ भी चीज़ बता रहा हूँ, तो जो ऑडियंस उसको देख रही है उसमें हो सकता है कोई ऐसी ऑडियंस मेरे को मिल जाए जो इंटरेस्टेड हो उस आर्टवर्क को लेने के लिए, और ये होता है, ओके। तो मेरे पास कुछ ना कुछ डेटा कलेक्शन का सिस्टम होना चाहिए मेरे सोशल मीडिया के अंदर, ओके। मैं एग्जांपल देता हूँ, जैसे आपने मेरा भी एग्जांपल देखा होगा, कई बार हम कुछ फ्री गिफ्ट शेयर करते हैं, ई बुक शेयर करते हैं या कोई फ्री सीरीज शेयर करते हैं, वहाँ पे जब आप नेम, नंबर, ईमेल आईडी वगैरह डालते हैं तो उससे हमारा डेटा सेफली स्टोर हो जाता है कि हाँ ये व्यक्ति इस चीज़ में इंटरेस्टेड है, तो कल की डेट में हमारी तरफ से कोई अगर चीज़ आती है तो हम इनको दे सकते हैं, और इसी तरीके से चीज़ें वर्क करती हैं। तो आपके पास डेटा कलेक्शन का सिस्टम ज़रूर होना चाहिए ताकि आप डेटा कलेक्ट कर सको जो भी आपके पास सोशल मीडिया पे लोग कनेक्ट कर रहे हैं, आ रहे हैं। कहीं पे भी जाओ, कहीं लोकल Gallery, कहीं एग्जीबिशन में, कहीं पे भी जाओ, सोशल मीडिया पे वो चीज़ शेयर करना ज़रूरी है। सोशल मीडिया पे वो चीज़ आप डालो सो that उसके थ्रू भी लोग कनेक्ट हों। ये चीज़ ध्यान रखना कि आर्टवर्क बहुत अच्छा आपको करते रहना है, आर्टवर्क अच्छा होगा तभी बाकी चीज़ें एनहांस हो पाएंगी, कनेक्शन बन पाएगा। क्योंकि आर्टवर्क, देखो आर्टवर्क अच्छा होना इंपॉर्टेंट इसलिए भी है क्योंकि जो एक कभी-कभी लक जो काम करता है ना, वो लक तभी काम करेगा जब आपका प्रोडक्ट या सर्विस अच्छा हो। जैसे मैं एक एग्जीबिशन में गया था आर्ट फेयर में, वहाँ पे बहुत सारे आर्टवर्क्स लगे थे, बहुत सारे कमाल के भी आर्टवर्क्स थे, बहुत सारे फालतू के आर्टवर्क्स भी थे, ओके। क्योंकि उनको तो पैसा लेने से मतलब है, वो डेढ़ लाख रुपए लिए, सामने वाले को अलाउ किए कि आप अपनी पेंटिंग लगाओ। अब सामने वाला पेंटिंग फालतू लगाए, अच्छी लगाए, कोई नहीं देख रहा, वो फालतू की पेंटिंग भी टंगी हुई थी। तो बहुत ग्रेट आर्टवर्क्स भी थे, बहुत कमाल के आर्टवर्क्स भी लगे थे उस Gallery एग्जीबिशन के अंदर, बहुत फालतू के आर्टवर्क्स भी लगे थे, ठीक है। अब ऑब्वियस सी बात है, अगर मान लो कोई आता भी है, ठीक है, जिनका मुझे डेटा या जिनका मुझे जिनसे मुझे कनेक्शन बनाना है, तो वो इस जगह पे कनेक्शन नहीं बनाएंगे, यहीं पे कनेक्शन बनाएंगे। और मैं एक चीज़ आपको बता रहा हूँ, ये एक, मैं तो नादान था, मैं तो पहली बार जब जाना शुरू किया था तो मैं नई नई चीज़ें सीख रहा था। तो एक एक ना एक आर्टिस्ट थे, उन्होंने एक चीज़ बताई थी, चुपके से बताई। क्या करते हैं कई लोग, क्या करते हैं, थोड़ी सी अजीब सी लगेगी बात आपको। कई सारे ना आदमी बहुत, कोई अमीर आदमी है मान लो, ठीक है, कोई अमीर आदमी है, करोड़ों की संपत्ति है, अरबों की संपत्ति है। अब उनकी वाइफ जो है मान लो वो आर्टिस्ट बनना चाहती हैं, उनको अपना आर्टवर्क लगाना है ऐसे महंगे गैलरीज के अंदर, तब उनके पास पैसा है, दो दो लाख दो लाख दिया, अपनी वाइफ को अलाउ कर दिया कि पेंटिंग लगा लो। अब वो पेंटिंग भले बहुत ही वाहियात क्यों ना हो, अब वो बार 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 दे सकते हैं कि हाँ लगाते रहो लगाते रहो, कोई दिक्कत नहीं है, आप लगाओ लगाओ। तो ये चीज़ होती है। तो नेपोटिज्म हर जगह है, बाकी नेपोटिज्म ख़राब नहीं है, ऑब्वियस सी बात है। कोई इतना मेहनत किया तो अपने घर परिवार वालों को सपोर्ट करना चाहता है तो बुराई क्या है। नेपोटिज्म नेपोटिज्म वो लोग करते हैं जो जेलस जेलसी जिनके अंदर होती है, ओके। ये बेसिक चीज़ है, कोई भी काम करेगा तो अपने भाई बहन यार दोस्त रिश्तेदार को सपोर्ट करना चाहेगा, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। खैर जो भी बात है उसको उसको निकालते हैं दिमाग से। लेकिन ये चीज़ है कि आर्टवर्क का अच्छा होना ज़रूरी है अगर आपको अपने पैर पे खड़े होकर कुछ करना है तो। हाँ, ये चीज़ है कि जो गैलरीज और एग्जीबिशन जो कॉस्ट इतना बड़ा महंगा पड़ता है वो अब सोशल मीडिया के थ्रू बहुत आसानी से किया जा सकता है। बट वही है कि आर्टिस्ट इंडिया में ये सब चीज़ सीखना नहीं चाहते हैं, ये सब चीज़ करना नहीं चाहते हैं। कई सारे आर्टिस्ट हैं जो अभी मैंने बार बार बोला है अपने ड्राइंग स्किल्स पे, अपने फंडामेंटल्स पे काम नहीं कर रहे हैं, अपनी आर्ट स्किल्स को स्ट्रॉन्ग नहीं कर रहे हैं। जो थोड़े बहुत आर्टिस्ट बच गए जिनका आर्टवर्क अच्छा है वो ये सब चीज़ सीखना नहीं चाहते हैं। वो क्या होता है ना, अगर मैं जब बोलना शुरू कर दूँ कि लीड्स लाओ, ओके, आ, अपने पेजेस बनाओ, ठीक है, ईमेल मार्केटिंग करना होगा, ईमेल के अंदर अपनी लीड्स कलेक्ट करो ताकि ईमेल के थ्रू नर्चर कर सको, आ, ये सारी चीज़ें करो, व्हाट्सअप मार्केटिंग करो, वो सब चीज़ करो, तो बहुत सारे आर्टिस्ट लोड लेना नहीं चाहते कि यार इतना कुछ कौन सीखेगा, पेंटिंग बना रहे हैं, एग्जीबिशन चल रहे हैं, वहाँ जाके लगा देंगे। और यही आर्टिस्ट जब रेगुलरली फेल होते हैं, बार बार एग्जीबिट करने के बाद भी उनका आर्टवर्क सेल नहीं होता है और उन्होंने कई लाखों रुपए वहाँ पे उड़ा दिए हैं, जला दिए हैं, तब उनको टेंशन आने लग जाता है। फिर वो बोलना शुरू कर देते हैं कि हम तो इतने साल से काम कर रहे हैं, हम तो इतने साल से अच्छा आर्टवर्क बना रहे हैं, कोई नहीं खरीदता है, आर्ट में ये नहीं है वो नहीं है। आपने बिजनेस को समझा ही नहीं, आपने समझा ही नहीं कि ये सारी चीज़ें करनी पड़ती हैं। तो या तो आपको ये चीज़ सीखनी पड़ेगी, ये सब चीज़ आपको करना पड़ेगा, ईमेल मार्केटिंग हो, लीड्स कलेक्शन करना हो, रेपुटेशन बनाना हो, सोशल मीडिया पे कंटेंट क्रिएशन को सीखने की बात हो, कंटेंट क्रिएशन भी सीखो, समझो कि क्या करना है, क्या बताना है, क्या शेयर करना है, किस चीज़ के लिए लोग आप चाहते हो कि लोग आपको जाने, वो सब चीज़ करना पड़ेगा। अगर लोग मान लो, मैं मैं मान लो मंडाला आर्टवर्क करना बताता हूँ, मंडाला के डिज़ाइंस वगैरह बनाता हूँ, उसी से रिलेटेड लोगों को एजुकेट कर रहा हूँ, उसी से रिलेटेड कंटेंट रेगुलरली बना रहा हूँ, तो कई सारे ऐसे लोग, ऐसे भी मैसेजेस आएंगे कि हम आपका आर्टवर्क खरीदना चाहते हैं। ऐसे भी क्लाइंट्स आ जाते हैं। मैं भले ही सिखा रहा हूँ, मैं भले ही टीचिंग दे रहा हूँ, टीचिंग के ऊपर भी मैं आऊँगा क्योंकि टीचिंग एक बहुत बड़ा फैक्टर है इन सारे पॉइंट्स को जोड़ने के लिए, वो भी बहुत सस्ते में आप इन सबको जोड़ सकते हो। लेकिन जब एजुकेट कर रहा होता हूँ मैं तो उसके थ्रू भी काफ़ी लोग आ जाते हैं आर्टवर्क खरीदने के लिए या कमीशन ऑर्डर प्लेस करने के लिए, ऐसे कई क्लाइंट्स हमें मिल जाते हैं। तो ये एक सही अप्रोच है अगर आप एक मिडिल क्लास बैकग्राउंड से आते हो। मैं भी मिडिल क्लास बैकग्राउंड से आया हूँ, बहुत लोअर मिडिल क्लास बैकग्राउंड से, तो ये सारी चीज़ें समझ में आती हैं कि कैसे चीज़ों को खुद से सीख के करना पड़ेगा। आप डिपेंड नहीं कर सकते कि वो Gallery वाला मेरा उद्धार कर देगा या एग्जीबिशन में जाने से मेरा उद्धार हो जाएगा। आपको क्लियर है कि क्यों किया जाता है और क्या बिजनेस मॉडल है उन सब का। ओके, तो आपको ये चीज़ सोशल मीडिया अगर आपको मिला हुआ है तो आपको अपने सोशल मीडिया के अंदर, आपको सोशल मीडिया के अंदर एक तो रेगुलर कंटेंट बनाना होगा कंसिस्टेंसी के साथ, ताकि लोग आपको देखें नहीं, याद भी करें। ओके, वो कंटेंट इंफॉर्मेशनल, एजुकेशनल ऐसा होगा तो लोग आपको, सही लोग आपको मिलेंगे, आपको आ, वो लोग मिलेंगे जो सीरियस हैं। अदरवाइज़ अगर आप कॉमेडी कंटेंट बना रहे हैं तो वो ऑडियंस सीरियस ऑडियंस नहीं होती है। व्यूज़ ज़्यादा आ जाते हैं बट ऑडियंस सीरियस वाली नहीं होती है, और ऑडियंस अलग अलग होती है हर चीज़ में। ओके, तो अगर मैं कोई पेंटिंग सेल करने का भी सोच रहा हूँ या कमीशन वर्क लेने का भी सोच रहा हूँ तो मेरा कंटेंट एजुकेशनल होना ज़रूरी है ताकि वो कनेक्शंस बिल्डअप कर सके और उस एजुकेशनल कंटेंट के थ्रू ही मैं अपना प्रोडक्ट, मेन प्रोडक्ट उनको पता भी चलता रहेगा। जैसे आपने देखा होगा कई सारे लोग वॉशिंग मशीन सेल करते हैं या फ्रिज सेल हो रही है या टीवी सेल हो रहा है, तो आजकल अमेजोन में आपने देखा होगा जब आप स्लाइड करते हो तो एक एजुकेशनल वीडियो भी आजकल आने लग गई है। आखिरी में एक वीडियो आती है जहाँ पे बताते हैं, मान लो आप एक टीवी ले रहे हो, टीवी के एंड में आप जाओगे तो एक एजुकेशनल वीडियो रहती है जहाँ पे बताते हैं कि कौन सी टीवी अच्छी है, कौन सी टीवी ख़राब है, कौन सी टीवी लेनी चाहिए, सारी टीवी का डिफरेंसेस क्या होता है, वो एजुकेशनल वीडियो होती है। तो जहाँ पे आप एजुकेशन आपको मिल जाता है जिस पर्सन से, ऑटोमेटिकली आप इंक्लाइंड हो जाते हो कि उस पर्सन से सामान भी आप ले सको, क्योंकि उस पर्सन ने जेन्युइनली आपको प्लस माइनस बता दिया है सारी चीज़ें क्या होनी चाहिए, आपकी आपकी क्राइटेरिया के हिसाब से वो प्रोडक्ट आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से मैच हो रहा है नहीं हो रहा है, वो क्लैरिटी जब आ जाती है, क्लैरिटी एक बहुत बड़ा फैक्टर है सेलिंग के अंदर। ओके, जब हम कोई चीज़ सेल करते हैं ना, कोई चीज़ सेल करते हैं तो सबसे पहले तो ट्रस्ट होना चाहिए, ठीक है। मान लो आप कोई सामान, आपको मान लो टीवी खरीदनी है, तो आप रैंडमली कोई भी ऐसे चाइनीज़ कंपनी का नहीं उठा लोगे, आप देखोगे कि टॉप ब्रांड्स कौन से हैं, हाँ सोनी है, हाँ एलजी है, हाँ ये है वो है, अपने अच्छे अच्छे नाम जिसका ब्रांड बना हुआ है आप उसको पहले देखोगे। तो ट्रस्ट फैक्टर सबसे पहले होता है, उसके बाद जाके क्लैरिटी आनी ज़रूरी है। क्लैरिटी कि जो भी जिस कंपनी को मैं छांट रहा हूँ, हाँ ये चार कंपनी पे मेरा ट्रस्ट है, लेकिन इसके अंदर कौन सा लूँ, इस साइज़ का लूँ, कम साइज़ का लूँ, थोड़ा बड़ा साइज़ का लूँ, पतला लूँ, मोटा लूँ, इसमें ये कलर होना चाहिए, ये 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 चीज़ होनी चाहिए, ये वाला फीचर होना चाहिए। ये चीज़ के ऊपर अगर आपको कोई एजुकेट कर दे, और ख़ासकर जिस कंपनी के ऊपर आप छांट रहे हो अगर वही कंपनी वाला ही आपको एजुकेट कर दे और आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से एक परफेक्ट सजेशन आपको दे दे, तो ऑटोमेटिकली आप उससे लेना चाहेंगे। तो वैसे ही जब आप सोशल मीडिया पे काम करते हैं तो सिर्फ आर्टवर्क को या किसी चीज़ को पोस्ट कर देना नहीं होता, आपको कंटेंट बनाना है, रेगुलर बनाना है, कंसिस्टेंसी के साथ बनाना है, लोग आपको याद रख सकें इसलिए बनाना है, इंफॉर्मेशनल एजुकेशनल बनाना है ताकि लोग आपसे कनेक्शन बना सकें। आपके पास लीड कलेक्शन लीड कलेक्शन का सिस्टम होना चाहिए ताकि जो भी लोग आपसे आ रहे हैं उनकी लीड्स आपको मिलती रहनी चाहिए, ताकि बाद में आप उनको ईमेल के थ्रू, व्हाट्सअप के थ्रू उनको मार्केटिंग कर सको, नर्चर कर सको और वैल्यू प्रोवाइड कर सको। कल के डेट में आपकी जो ऑफरिंग्स हैं आप उनको आप उनको पहुँचा सको, ठीक है। अगर कोई इंटीरियर डिज़ाइन भी कर रहा है तो वो अगर बार बार रेगुलर कंटेंट बना रहा है इंटीरियर इंटीरियर के ऊपर, तो उस टाइप के लोग जो इंटीरियर के बारे में सुनना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, वो कनेक्ट हो रहे हैं, लीड आ रही है। तो कल के डेट में अगर कोई इंटीरियर रिलेटेड पिच करता है उन लोगों में से जो उनके पास लीड्स हैं, ऑटोमेटिकली चांस होगा कि कोई ना कोई खरीद लेता है। तो इस तरीके से बिजनेस वर्क करता है, ओके। तो इसलिए सोशल मीडिया अगर देखा जाए तो एक बहुत बड़ा वरदान है आर्टिस्टों की लाइफ में, बट आर्टिस्ट इसको सीरियसली लेते नहीं है। वही Gallery एग्जीबिशन के पीछे पड़े हुए हैं, बीच बीच में जाओ कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये वाली चीज़ को कभी भी मिस मत करना, क्योंकि जो चीज़ Gallery में आपको दस लाख में मिल रही है वो आपको सोशल मीडिया फ्री में दे रहा है। और अगर आपके पास दस लाख नहीं है और आपको कोई चीज़ फ्री में मिल रही है तो ये दस लाख की कमी को पूरा करने के लिए आपको अपना मेहनत, अपना एजुकेशन, अपनी स्किल्स लगानी पड़ेगी। और आप थोड़ा थोड़ा चीज़ में अगर आप सोचोगे नहीं यार सब चीज़ मुझे बैठे बिठाए मिल जाए, सब कुछ में अपने आप हो जाए, तो फिर वो तो ऑब्वियस ही बात है। आप सोच के देखो कितना बड़ा डिफरेंस था एग्जीबिशन, गैलरीज, ये सारे जब जब एकमात्र उपाय थे एक आर्टिस्ट को ओपनली शो कर पाने के लिए। एक Gallery में सोचो, एक एग्जीबिशन में हज़ार लोग आते हैं तो वो हाईली सक्सेसफुल इवेंट होता है। मतलब हज़ार लोग अगर किसी Gallery में आ गए या हज़ार लोग किसी इवेंट में आ गए तो हाईली सक्सेसफुल लगता है कि यार इतने लोग आए। लेकिन वहीं आपके वीडियो में हज़ार व्यूज़ आते हैं तो आप बोलते हो बस हज़ार ही व्यूज़ तो आ रहे हैं, कौन डालेगा, कौन बनाएगा, कौन करेगा। ओके, ये चीज़ समझना कि ये हज़ार व्यूज़ नहीं है, ये हज़ार लोग हैं, हज़ार लोग हैं। वो लोग आपके सामने होते तो आप सोचो कितना बड़ा इवेंट लगता वो। तो ये सारी चीज़ों को आपको सीखना है, समझना है, इन सब पे काम करना है, तब जाके आप सोशल मीडिया के थ्रू भी उतना ही पावरफुल इम्पैक्ट बना पाओगे जितना कोई Gallery एग्जीबिशन के थ्रू लगाता है, बना पाता है। आप देख ही रहे हो यार, आप लोगों को मैं क्या बताऊं, आप लोग देख ही रहे हो कि आजकल कैसे इन्फ्लुएंसर अलग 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 उनको कितने सारे अपॉर्चुनिटीज़ मिल जा रहे हैं, ठीक है। वो वड़ा पाव गर्ल अभी एक चल रही है, ओके, कोई वहीं कहीं वहीं से फेमस हो गया, उसकी उसकी उसका बिजनेस बड़ा बन गया। तो अपना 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 सब अपना सोशल मीडिया के थ्रू कितना पावरफुल काम कर ले रहे हैं। अगर आप वहीं लगे हो पुराने ज़माने में कि हाँ डिग्री लेंगे, डिग्री लेके फिर एग्जीबिशन में जाएंगे, एग्जीबिशन में जाके चालीस बार एग्जीबिशन के धक्के खाएंगे, फिर ये करेंगे वो करेंगे, उतनी मेहनत उतना एजुकेशन थोड़ा स्टडीज़ करने में लगाओगे, समझने में लगाओगे चीज़ों को, बिजनेस मॉडल को समझने में लगाओगे, ऑटोमेटिकली चीज़ें इंप्रूव होंगी, ग्रो होंगी। अब एक पॉइंट, अब ये भी चीज़ है, इस चीज़ को समझना, जो चीज़ मैंने ऑलरेडी बताया कि बाकी स्किल्स भी ज़रूरी होंगी, यानी कि सिर्फ आर्टवर्क लगाना और वो चीज़ें नहीं, सोशल मीडिया का इस्तेमाल करना भी एक स्किल है, कम्युनिकेट करना भी एक स्किल है, एजुकेट करना भी एक स्किल है, आप टीचिंग देते हो वो भी एक स्किल है, आप प्रेजेंटेबल किस तरीके से आप प्रेजेंट कर रहे हो वो भी एक स्किल है, मार्केट में क्या चल रहा है उस हिसाब से कंटेंट बनाना, तो सोशल मीडिया को प्रॉपरली समझना वो भी एक स्किल है, मार्केटिंग करने के अलग अलग तरीके वो भी एक स्किल है, ओके, ईमेल मार्केटिंग, ये सब जो टेक्निकल चीज़ें हैं वो सब सीखना भी एक स्किल है। तो ये सब कुछ सीखना पड़ेगा, तब जाके आप सबको कंपाइल करके चीज़ों के ऊपर काम करोगे। ओके, अब मैं काफ़ी बार टीचिंग को सपोर्ट करता हूँ और मैं टीचर, आर्ट टीचर्स के लिए हम लोग ऑलरेडी काम कर भी रहे हैं, क्योंकि आर्ट टीचिंग एक बहुत बड़ा फैक्टर है किसी भी आर्टिस्ट को ग्रो करने के लिए। और इस चीज़ के लिए मैं एक वीडियो आपको सजेस्ट कर रहा हूँ, उसको देखिएगा पूरा, ठीक है। क्योंकि जब भी मैं आर्ट टीचिंग बोलता हूँ, जो अगर आप मुझे पहली बार देख रहे होंगे तो आर्ट टीचिंग सुनने से आपको लगेगा यार हमें टीचर तो नहीं बनना है, हमें हमें तो एग्जीबिशन में ही जाना है, हमें पेंटिंग सेल करनी है, ये सब आपके दिमाग में आएगा। इसलिए मैं बोल रहा हूँ उस वीडियो को एक बार देखना, तीन घंटे की वीडियो है, थोड़ा क्लैरिटी आएगा, तब जाके आप समझोगे कि जब मैं आर्ट टीचर बोलता हूँ तो उसका मीनिंग क्या होता है। और सिंपल ये भी है, हालांकि मैंने उस वीडियो में प्रॉपरली अच्छे से बताया है डीपली कि जब आप आर्ट टीचिंग करते हो तो एक तो आप डिमांड, जो इंडिया के डिमांड है उसके हिसाब से भी काम कर रहे होते हो, आपका कम्युनिकेशन भी इम्प्रूव होता है, आपकी चीज़ों को शेयर कर पाने की कैपेबिलिटी भी इम्प्रूव होती है, आप चीज़ों को कैसे ईजी करके एक्सप्लेन कर पाते हो वो सब भी आप सीख पाते हो। तो सारी चीज़ें ना इससे कनेक्टेड है। इसलिए इस चीज़, ये चीज़ दिमाग से निकाल दो कि मेरा ये मन नहीं करता, मेरा वो मन नहीं करता। हालांकि आपकी मर्ज़ी है, लेकिन मेरा फ़र्ज़ है बताना। आर्ट टीचिंग एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। जितने भी आर्ट टीचर्स यहाँ पे होंगे जो अभी वीडियो को देख पा रहे होंगे, आप सब बताइएगा, कमेंट में लिख के बताइएगा कि जब आपने आर्ट टीचिंग शुरू करी, ऑटोमेटिकली आपने फील किया कि लोगों के साथ बात करना, कम्युनिकेट करना आसान होता जा रहा है? क्या आपने फील किया कि आपका कॉन्फिडेंस इंप्रूव हो रहा है? क्या आपने फील किया कि आपकी रेगुलर आर्ट प्रैक्टिस के साथ जो आप टीचिंग दे रहे हो उस समय भी आपकी प्रैक्टिस कंटिन्यू हो रही है? तो एक बहुत आइडल सिनेरियो बन जाता है ऑटोमेटिकली। एक सिचुएशन में आप ऐसे होते हो जहाँ पे आपकी सारी स्किल्स एक साथ डेवलप हो रही होती हैं। टीचिंग देने से बहुत सारी चीज़ें डेवलप होती हैं, बहुत सारी चीज़ें क्लियर होती हैं, कॉन्फिडेंस बिल्डअप होता है, चीज़ों को शेयर कर पाना बढ़ पाता है, एक्सप्लेन कैसे करना है सिंपल बात को वो समझ में आता है, कॉम्प्लेक्स टॉपिक को कैसे खुद समझ के एनालाइज करके सामने वाले को बताना है वो सब चीज़ समझ में आती है, स्टोरी टेलिंग एबिलिटी डेवलप होती है। बहुत अच्छी टीचिंग लेवल पे आप काम करोगे तो अपने आप को एक्सप्लेन करना आपके लिए आसान हो पाता है, वो सारी चीज़ें आप कर पाओगे। ओके, और आपकी अर्निंग भी होती है, आपकी अर्निंग भी स्टार्ट हो जाती है। और ये अर्निंग को फिर आप टीचिंग को भी अगर अच्छे लेवल पे, बड़े लेवल पे ग्रो करते चले जाते हो, करते चले जाते हो, तो आपकी अच्छी खासी अर्निंग हो पाती है। अच्छी खासी अर्निंग, अच्छी खासी अर्निंग होने से आपका क्या फ़ायदा होगा ये मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, आपको ये ऑलरेडी पता है। जब आप खुद अर्न कर रहे होगे और ये सारी स्किल्स आपकी डेवलप हो रही होगी तो एक आपका सोशल मीडिया में, सोशल मीडिया में आपका चीज़ों को बताने का, एक्सप्लेन करने का, ये सारी स्किल्स आपकी और डेवलप हो पाएंगी। आपकी जब अर्निंग हो रही होगी तो आप डिपेंड नहीं रहोगे, डिपेंड नहीं रहोगे कि मुझे पेंटिंग को सस्ते में सेल करना है या मुझे कोई पेंटिंग दे दे सेल कर, कोई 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 मिल जाए मुझे तुरंत पेंटिंग सेल करनी है या तुरंत एग्जीबिशन में जाना है, वो सारी चीज़ों की हड़बड़ाहट नहीं रहेगी। आप पूरा फोकस कर पाओगे अपने आर्ट के स्किल्स को और इम्प्रूव करने में। आप और सीखोगे अपने आर्ट स्किल्स को और अच्छा कैसे करें और कैसे अपने आर्ट स्किल्स को और सुंदर बनाएं, वो सारी चीज़ों पे आपको समय मिल जाएगा काम करने के लिए। ओके, आप अपने आप को प्रेजेंट करना, कम्युनिकेट करना, वो सारी चीज़ें जो टीचिंग से होती है वो सारी चीज़ें आपकी जब डेवलप होंगी तो ऑटोमेटिकली जब आप कभी किसी Gallery या किसी एग्जीबिशन में कभी जाते भी हो तो वहाँ पे आपको आसानी होगी चीज़ों को करने में। और वहाँ पे जब आप पैसे लगाओगे, इन्वेस्ट करोगे, तो वो चीज़ें उनसे आपको रिजल्ट नहीं भी मिला कोई तो आपको उतना टेंशन नहीं होगा जब आपकी अर्निंग हो रही होगी। तो ये सारी चीज़ आपको समझनी होगी। And that is why I really feel कि आर्टिस्टों को थोड़ा स्मार्टली आजकल एक्ट करने की बहुत ज़रूरत है। रैंडमली बस मत भागिए एग्जीबिशन में, गैलरीज़ के पीछे या डिग्रीज़ के पीछे, या ये कंपटीशन हो रहा है तो चले जाऊँ क्या, या ये वाला एक इवेंट हो रहा है वहाँ चले जाऊँ क्या। आप सोचिए, जाइए, मना नहीं है, पार्टिसिपेट करिए, बट ये सोच के पार्टिसिपेट करिए या ये सोच के वहाँ पे एग्जीबिशन में जाइए कि उसका रियल मीनिंग क्या है। ओके, हम जा क्यों रहे हैं। जब आपको वो क्लियर होगा तो आपको बार बार टेंशन नहीं लेनी पड़ेगी कि मैं तो गया था, मेरी तो सेल नहीं हुई। सेल करने जाना ही नहीं था पहले से। अगर आपको किसी ने बता दिया, पहले से मैंने आपको शेयर कर दिया कि सेल करने जाना ही नहीं है, आप जा रहे हो एक्सपीरियंस लेने, आप जा रहे हो कि कैसे होता है उस एनवायरनमेंट को देखने, आप जा रहे हो कनेक्शंस बनाने, आप जा रहे हो आप सोशल मीडिया के लिए वीडियोस फोटोज़ ले रहे हो, वो सारी चीज़ों में काम आती है वो चीज़ें। ओके, तो इसलिए ये सारी चीज़ें हैं। आई बिलीव कि आपको एक मोटा मोटी रफ आइडिया मिला होगा कि एग्जीबिशन गैलरीज का रोल कहाँ पे है, आपका रोल कहाँ कहाँ पे है, आप किन चीज़ों पे आपको काम करने की ज़रूरत है, कैसे सोशल मीडिया आज के टाइम पे एक बहुत बड़ा वरदान है, कैसे गैलरीज एग्जीबिशंस, क्योंकि गैलरीज एग्जीबिशंस जो भी हो रही हैं, जो भी इवेंट्स हो रहे हैं, वो सब भी ऑनलाइन आ रहे हैं। वो ऑनलाइन है, आप भी ऑनलाइन हो, वो जहाँ से लीड्स ला रहे हैं सोशल मीडिया के थ्रू, आप भी लाओ लीड्स। ओके, वो एड्स चला के लीड्स लाते हैं, इनऑर्गेनिक लीड्स जिसको बोलते हैं, फेसबुक एड्स, इंस्टाग्राम एड्स, ये सब एड जो चलाई जाती है जहाँ से इनऑर्गेनिकली लीड्स हम लेके आते हैं, वो चीज़ आप भी सीख सकते हो, फेसबुक इंस्टाग्राम एड्स, वो सारी चीज़ें, उससे आपकी लीड्स आएंगे। ओके, तो ये सारी चीज़ें जब आप सीखोगे, आप खुद करोगे, आप अपनी टीचिंग के हिसाब से भी ग्रो करोगे, अर्निंग करोगे, तो वो चीज़ें आप ऑटोमेटिकली एज ए इंडिविजुअल आप जब काम करने लगोगे तो आपको डिपेंड नहीं होना पड़ेगा बहुत महंगी गैलरीज या बहुत बड़े एग्जीबिशंस के ऊपर, क्योंकि वो चीज़ें महंगी थी क्योंकि वो पुराने टाइम से चल रही थी, पुराने टाइम से उनका इसी तरीके से बेस मॉडल है कि वो एक प्राइस चार्ज करती हैं, नेटवर्क्स लेके आती हैं। आप एक बार खुद सोच के देखो, सिंपल एक बार मैं इसके साथ इस वीडियो को एंड करूंगा। I believe अभी तक सारे पॉइंट्स क्लियर हो चुके होंगे आपके। आप खुद सोच के देखो, पहले टाइम पे गैलरीज जो थी, ठीक है, उनकी प्राइस थी एक्स वाई जेड, जो भी उनकी प्राइस है, उस प्राइस के उस प्राइस चार्ज करने के चक्कर में उतना महंगा प्राइस वो चार्ज करते थे कि उन्होंने पचास काम किया, उन्होंने बहुत नाम बनाया, बहुत मेहनत करी, फिजिकल लोकेशन जो करोड़ों में उनकी ज़मीन खरीदी, सौ चीज़ उन्होंने करी है, तो उनका कनेक्शंस बनता है, नेटवर्क्स बनते हैं, तो ऑब्वियस सी बात है उनका रेट बहुत महंगा रहेगा। आज सोशल मीडिया के थ्रू वही कनेक्शंस जो उनको Gallery के थ्रू मिल रहा है, जो आदमी उनको यहाँ से नेटवर्क मिल रहा है, वो आदमी आपको डायरेक्टली सोशल मीडिया पे भी कनेक्ट हो सकता है। तो ऑटोमेटिकली आप बहुत कम प्राइस पे, बहुत कम कॉस्ट पे बहुत सारे लीड जनरेट कर सकते हो, जिनको जिनको आप डायरेक्टली कल के डेट में पेंटिंग भी सेल कर पाओगे, कमीशन वर्क्स भी आप प्लेस कर पाओगे। बट ऑब्वियस सी बात है, पेंटिंग सेल करना, कमीशन वर्क करना, ये पहला गोल आपका होना ही नहीं चाहिए। आप पहला गोल ये बनाओ कि सोशल मीडिया का इस्तेमाल करो, कंटेंट बनाओ, अपना नाम बनाओ, एजुकेशनल कंटेंट बनाओ ताकि लोग आपसे कनेक्ट हो सके। आप वैल्यू क्रिएट करो, किसी और की लाइफ में मैं क्या वैल्यू दूं तो लोग मुझसे कनेक्ट होंगे, इस बारे में सोचो। ये मत सोचो कि मैं सोशल मीडिया पे आ जाऊं तो मेरे से लोग अपने आप आ जाएं खरीदने। आप सामने वाले को क्या वैल्यू दे रहे हो वो आपको सोचना ही पड़ेगा, वो चीज़ आप करो। क्योंकि Gallery में जाते हो तो भी आप वहाँ पे उनको लाखों रुपए पे कर रहे हो, तब उनको आप उस प्राइस के बदले प्राइस दे रहे हो उनको, यहाँ पे आप कोई और वैल्यू दे रहे हो। सोशल मीडिया पे आप कोई एजुकेशनल इन्फॉर्मेशनल चीज़ें बता रहे हो तो सामने वाले को वैल्यू प्रोवाइड करे। तो जब हम सामने वाले को वैल्यू प्रोवाइड करते हैं तो वो ऑडियंस सीखने वाली ऑडियंस आ जाती है। जब हम वैल्यू प्रोवाइड करते हैं, मान लो मैं एजुकेशन दे रहा हूँ, तो हो सकता है कोई व्यक्ति हो जो मेरे से सीखने नहीं आ रहा हो, लेकिन मेरे सिखाने का तरीका उसको अच्छा लगा, उसको समझ में आया कि हाँ मैं इस चीज़ के बारे में जानकारी रखता हूँ, तो वो मुझे पेंटिंग का ऑर्डर प्लेस कर देते हैं। ऐसा भी होता है। एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको फिर से बताता हूँ सिंपल करके। मैं यहाँ पे एजुकेशनल कंटेंट बना रहा हूँ क्योंकि मेरा गोल आर्ट टीचिंग देना है, मैं उसी पे मेनली फोकस कर रहा हूँ। लेकिन कई सारे ऐसे Commission Orders आते हैं, मैं Commission Orders नहीं लेता हूँ, मेरा वो गोल नहीं है, लेकिन आ जाते हैं क्योंकि कई लोग ऑर्डर प्लेस करते हैं मेरे आर्टवर्क्स देख के कि मैं ये चीज़ बता रहा हूँ तो मैं वो चीज़ जानता हूँ, उस चीज़ का एजुकेशन है, ये सोच के कई लोग मुझ पर ट्रस्ट करके अथॉरिटी बिल्डअप हो रही है, तो उसके थ्रू कई सारे ऑर्डर्स आते हैं। तो ऐसा नहीं है कि आप एजुकेशनल कंटेंट बना रहे हो तो सिर्फ आप टीचिंग के लिए बना रहे हो। टीचिंग वो तरीका है आपको चीज़ों को बताने का, वो डेवलप होता है तो बाकी क्लाइंट्स भी आते हैं। बट हाँ, ये चीज़ है कि आपका एक इनकम सोर्स डेवलप होता है, आपका कम्युनिकेशन और बाकी चीज़ें होती हैं, तो ऑटोमेटिकली आपके पास स्कोप होता है बाकी चीज़ें कर पाने का। आप ऐसे अंधा कुएं की रेस में नहीं दौड़ रहे हो, अंधे घोड़े की रेस में नहीं दौड़ रहे हो कि हाँ कहीं पे गलती से कोई मिल जाएगा तो ठीक है, नहीं तो बस हम अब पागलों की तरह मेहनत करते रहेंगे और पैसा जलाते रहेंगे। आप खुद मेहनत करते हो, आपकी अर्निंग भी हो रही होती है, आप खुद स्टेबल हो रहे होते हो और उसको आप यूज़ कर रहे होते हो, उस पैसे को यूज़ कर रहे होते हो, इन्वेस्ट कर रहे होते हो अलग अलग रिसोर्स, अलग अलग जगहों पे, ताकि आपका नाम और आपका रीच और बढ़ सके। वो सारी चीज़ें होती हैं। ओके, जैसे फेसबुक इंस्टाग्राम एड्स आदमी चलाता है तो एड्स में भी पैसे लगते हैं। फेसबुक एड्स चलाना, इंस्टाग्राम एड्स चलाना, उससे भी पैसे लगते हैं। अब वो पैसे लगाने के लिए आप अर्निंग कर रहे हो तो आप लगा पाओगे, आप अर्निंग नहीं कर रहे हो तो आप लगा भी नहीं पाओगे। तो ये सारी चीज़ें जो आपको समझनी है और आपको प्रॉपरली एक स्मार्ट तरीके से सोचना होगा कि ये सोशल मीडिया, ये दुनिया, ये बिजनेस जो भी हम आसपास सुनते हैं, ये Gallery, ये एग्जीबिशन जो भी हम सुनते हैं, सिर्फ सुनने के लिए नहीं है। एक बार सोचो कि जो लोग काम कर रहे हैं वो कैसे कर रहे हैं, उनका बैकग्राउंड कैसा है, वो किस तरीके से चीज़ें कर पा रहे हैं, वो कैसे जब ये करते हैं तो उसके पीछे उनका थॉट्स क्या होता है। वो सिर्फ रैंडमली नहीं कर रहे हैं, उनके पीछे दस चीज़ें वो सोचते हैं। ये और ना एक, एक मैं आपको ये वीडियो आखिरी पॉइंट मैं फिर से बताता हूँ, आखिरी पॉइंट है, पक्का पक्का आखिरी पॉइंट है, ठीक है। एक ना बिहेवियर बदलना पड़ेगा हम सबको। मैंने तो बदल लिया समय रहते, अगर आप सीरियस हो इस बारे में तो एक चीज़ बदल लीजिए अपने अंदर कि ना दूसरे लोगों को गाली देना बंद करिए। बॉलीवुड का सेलिब्रिटी को देख लिया, ये पागल आदमी है, अरे ये नेपोटिज्म है, अरे ये बॉलीवुड में ऐसा होता है, अरे यहाँ पे ऐसा होता है। ये सब इमेच्योर लोगों के का, ये इमेच्योर लोगों के काम है, ठीक है। ये करण जौहर तो बस इसको, इसको लेता है, ये पागल है, ये ना बिगनर को अलाउ नहीं करता है, ये उसको पैसा नहीं देता है, ये हीरोइन को ज़्यादा पैसा क्यों नहीं मिलता, ये एक्टर को ज़्यादा पैसा क्यों मिलता है। ये सब ना जो अनपढ़ लोग होते हैं ना वो ऐसा बात करते हैं। मेच्योरिटी के साथ आपको सोचना पड़ेगा। आप खुद सोचिए पहले, कभी भी किसी को ब्लेम मत करिए या किसी को जज मत करिए। सोचिए कि बैकग्राउंड क्या है, आप उसकी जगह होते तो क्या करते। बोलना बहुत ईजी है, जब समझना शुरू करोगे ना ऑटोमेटिकली आपको सबके प्लस माइनस दिखेंगे। तो ये मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ऐसा थॉट डेवलप करने से आप हर चीज़ को एक मेच्योर इंसान की तरह, एक समझदार इंसान की तरह प्लस माइनस एनालाइज करके समझ के डिसीजन लोगे। इमोशन में बह के बस करना है, ये गंदा है, ये बुरा है, ये अच्छा है, ये सही है, ये गंदा, ये बुरा है, ये, ये विराट कोहली इतना करोड़ों रुपए क्यों लेता है, ये, ये तो इतनी मेहनत करता है, ये इतना कम क्यों लेता है। समझना होगा कि सिर्फ मेहनत से अर्निंग नहीं होती, ब्रांड बिल्डअप भी होता है, नाम बनने का भी एक अर्निंग होती है। ओके, उस पर्सन के वजह से कई सारी ऑडियंस आ रही तो उस पर्सन का वहाँ पे वैल्यू बन जाता है। एक बड़ा बहुत नाम जिस व्यक्ति का है वो व्यक्ति किसी लोकेलिटी पे रहने जाता है तो उस लोकेलिटी की रेट बढ़ जाती है, तो वो आदमी पैसा ना भी दे तो उसकी भी वैल्यू होती है। बहुत चीज़ें, तो आपको बिहाइंड द सीन को थोड़ा सोच के चलोगे ना तो सारी चीज़ें अच्छी लगेंगी, मज़ा आएगा, सीखने में भी इंटरेस्ट लगेगा। एंड आई होप इस वीडियो को देखने के बाद थोड़ा मज़ा तो आया हो कि इंटरेस्टिंग लगा हो कि हाँ ये सारी चीज़ें अब आप थोड़ा सा ब्रॉड पर्सपेक्टिव से सोचोगे आगे से। एंड मुझे भी मज़ा आ रहा है इन सब चीज़ों को शेयर करने में। तो आई होप ये वीडियो अच्छी लगी हो। ये सारी नॉलेज आज के डेट में बहुत मुझे तो नहीं दिख रही है कोई शेयर कर रहा है, सो मुझे बहुत अच्छा लगा ये सब शेयर करके। आपको भी अच्छा लगा तो शेयर करिएगा इस वीडियो को और भी आर्ट लवर्स के साथ, जितने भी आर्ट के लवर्स को आप जानते हो, must share this video so that और लोगों को चीज़ें पता चले। मिलता हूँ आपको आने वाले लेसन में, तब तक के लिए stay connected. Hello my art family, I hope आपको ये लेसन अच्छा लगा हो। The branded artist training की एक छोटी सी डिटेल मैं आपको यहाँ पे शेयर करना चाहता हूँ। आप में से जितने भी लोग आर्ट के फील्ड में as a teacher already establish हो चुके हैं या एज ए टीचर आप काम शुरू करना चाहते हैं, हमारी एक ट्रेनिंग रन होती है The Branded Artist ट्रेनिंग, जहाँ पे जितने भी आर्ट के मेंटोर्स हैं, आर्ट के टीचर्स हैं, जो आर्ट इन्फ्लुएंसर बनना चाहते हैं, आर्ट प्रेन्योर लेवल पे काम करना चाहते हैं, एज एन आर्ट टीचर अपने बिजनेस को ग्रो करना चाहते हैं, उनको एक कंप्लीट ट्रेनिंग दी जाती है बिजनेस के एंगल से, जहाँ पे आप सेलिंग, मार्केटिंग, बिजनेस के बाकी एस्पेक्ट, एड्स वगैरह कैसे रन किए जाते हैं, सोशल मीडिया को कैसे संभाला जाता है बिजनेस के एंगल से, वो सारी चीज़ें आप सीखते हैं। The Branded Artist की सारी डिटेल्स इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहाँ पे जाके आप चेक कर सकते हैं। उस पेज पे एक फॉर्म भी दिया गया है, उस फॉर्म पे कुछ सवाल पूछे गए हैं ताकि हम आपके बारे में और जान सकें। तो जितने भी लोग इंटरेस्टेड हैं या जो इस फील्ड में ग्रो कर रहे हैं या एज एन आर्ट टीचर आप इस फील्ड में ऑलरेडी काम कर रहे हैं, एज एन आर्ट टीचर से मेरा मतलब है सारी चीज़ें, आप ड्राइंग सिखाते हो, स्केचिंग सिखाते हो, आप मंडाला आर्टवर्क सिखाते हो, आप मेहंदी या टैटू या फैशन डिज़ाइनिंग से रिलेटेड चीज़ों को सिखाते हो, किसी भी चीज़, किसी भी टॉपिक पे आप चीज़ों को अपने एजुकेशन को शेयर करते हैं, भले आप ऑनलाइन सिखाते हो, ऑफलाइन सिखाते हो, ये प्रोग्राम आपके लिए परफेक्टली डिज़ाइन किया गया है। तो अगर आप इन व्यक्तियों में से आते हैं, या तो आप ऑलरेडी कर रहे हो या तो आप इस फील्ड में जाना चाहते हो, इस प्रोग्राम की डिटेल्स आप चेक कर सकते हैं। उस पेज पे आपको एक फॉर्म मिलेगा, उस फॉर्म के अंदर आपको सारी डिटेल्स फिलअप करनी है एंड अगर आपकी क्राइटेरिया हमारे रिक्वायरमेंट से मैच होती है तो हम आपको इनवाइट करेंगे अगले लॉन्च में। उस लॉन्च में सारी डिटेल्स फिर मेंशन करी जाएगी कि कैसे ज्वाइनिंग होगी, क्या फीस स्ट्रक्चर है, क्या क्या टॉपिक्स हैं, सारी चीज़ें आपको लाइव शेयर करी जाएगी। कोई भी सवाल हो आप लाइव पूछ भी पाएंगे। तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है टीवीए ट्रेनिंग का, वहाँ पे सारी डिटेल्स मेंशन करी गई है। और आपको लगता है कि आप इसके लिए परफेक्टली फिट हैं इस प्रोग्राम के लिए, तो उस फॉर्म को फिलअप कर दीजिएगा, सो that जब इसका लॉन्च किया जाए तो आपको इन्विटेशन हमारी टीम की तरफ से आ जाए। Thank you so much again for watching this video. Love art, live art.